अच्छा।
आपका आधुनिक भारत का इतिहास से आज का पहला क्लास है history का। तो जितने भी बच्चे लाइव देख रहे हो, ऑनलाइन देख रहे हो, एप्लीकेशन वाले बच्चे हो, आप क्लास को देखिए, उसके बाद मुझसे आप चर्चा कीजिएगा। और मैम का नाम है Pooja Chauhan और मैम काफ़ी समय से पढ़ा रही हैं, कई संस्थानों में पढ़ा रही हैं, ऊर्जा में, चाणक्य IAS में, कई संस्थानों में पढ़ाया है मैम, काफ़ी बाइलिंगुअल सब मैम पढ़ाती हैं। हिंदी है तो हिंदी को लेकर रहेंगी, लेकिन आपको कोई टर्मिनोलॉजी में दिक्कत आती है तो अंग्रेजी को लेकर भी साथ साथ चलिए। तो मैडम का सहयोग करें, ठीक है। आज पहला क्लास है आपका history का पहला क्लास है। Thank you.
ठीक है, thank you sir, thank you sir. ठीक। सो गुड आफ्टरनून एवरीवन, कैसे हैं आप सभी पहले बताइए? बढ़िया, चलिए अच्छी बात। और आप सभी? सभी अच्छे हैं? चलिए, तो ये आपकी पहली क्लास है और आज की जो क्लास है वो हम history से स्टार्ट कर रहे हैं और history में भी कौन सा सेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं? modern indian history, आधुनिक भारत का इतिहास। सो बिफोर we start मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ, आप में से किस किस बच्चे ने UPSC का सिलेबस पूरा देख लिया है? देखा तो है <laughs> पर अच्छे से नहीं देखा, एनालिसिस नहीं कर पाए। अच्छा, और जब जैसे भी आपने डिसाइड किया होगा कि मुझे आईएएस का एग्ज़ाम देना है तो आपने थोड़ा बहुत सिलेबस देखा होगा, UPSC का पैटर्न देखा होगा, तो वो अवेयरनेस होगी आप सभी में, है ना? और आप सभी का जो मीडियम है वो हिंदी है, ठीक है। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी में ही अपनी क्लासेस रखूँगी और साथ में थोड़ा बहुत इंग्लिश भी मैं यूज़ करूँगी, वो आपके लिए भी ज़रूरी है क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा UPSC में कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप अपीयर कर सकते हैं। आप अपनी रीजनल लैंग्वेज जो लैंग्वेजेस हैं हमारी उनमें भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, लेकिन जो मीडियम आपने चूज़ किया है वो आपने किस पर्सपेक्टिव से चूज़ किया है बताइए? वो कहाँ यूज़ करेंगे आप मेनली? वो मेंस में यूज़ होता है, इन योर राइटिंग, समझ रहे? हम अपना मीडियम डिसाइड करते हैं उस हिसाब से जिस हिसाब से हमें अपने आप को रिप्रेजेंट करना होता है, ठीक है। और वो फेज आता है मेनली मुख्य परीक्षा में, मेंस में। लेकिन मेंस में अपीयर करने के लिए पीटी क्वालिफाई करना ज़रूरी है। और ये जो आपकी प्रारंभिक परीक्षा है ना, ये सिर्फ आपके सिलेबस की परीक्षा है ही नहीं, सिर्फ सिलेबस की परीक्षा नहीं है कि इतने सारे सब्जेक्ट हैं और मैंने वन बाय वन सारे सब्जेक्ट कवर कर लिए और now I am prepared for the exam, ऐसा नहीं है। आप अपने आप को पूरे तरीके से तैयार करिए। यूपीएससी में जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए सबसे बड़ा हर्डल पता है क्या है? देखो, किसी भी चीज़ को बुरा नहीं मानना, जो सच है उसको एक्सेप्ट करके चलो। जो हर्डल है बच्चे वो मीडियम है, हिंदी है। और लेकिन किसी भी किस सिचुएशन में आपको अपनी लैंग्वेज को अपनी वीकनेस बनने ही नहीं देना है, समझ रहे हो? आपने लास्ट ईयर्स के रिजल्ट्स देखे होंगे और रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग आपने देखा होगा कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स थोड़े से कम जा रहे हैं as compare to English medium, है ना। रीज़न उसके पीछे क्या क्या है? बहुत सारे रीजंस हैं, कोई एक नहीं है। रीज़न ये है कि हिंदी मीडियम, आप कुछ भी सर्च करोगे इंटरनेट पे, है ना, कोई भी ऑथेंटिक सोर्स, कुछ भी मटेरियल, कुछ भी आप इंफॉर्मेशन सर्च करते हो तो वो किस लैंग्वेज में आती है? मेनली इंग्लिश में आती है। अब ऐसा नहीं है कि इंग्लिश को पढ़ना नहीं आता है आपको या समझना नहीं आता है, आपको आता सब कुछ है, लेकिन मुझे ये बताइए कि जब आप पढ़ते हो उस चीज़ को पढ़ने में, अंडरस्टैंड करने में, उसको, उस इंफॉर्मेशन को यूटिलाइज करने में आपको एक इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा जो शुरुआत से इंग्लिश में पढ़ते हुए आ रहा है उससे टाइम कम लगेगा कि ज़्यादा लगेगा? थोड़ा ज़्यादा लगेगा ना। बस यूपीएससी टाइम का खेल है, टाइम मैनेजमेंट। ऐसा तो है नहीं कि हिंदी मीडियम वालों को कुछ मिनट्स एक्स्ट्रा मिलती हैं, नहीं है ना कि भाई आप लोगों को। और यूपीएससी क्या करता है, इंग्लिश में पेपर बनेगा, उसका ट्रांसलेशन होगा और माना कौन सा जाएगा? इंग्लिश। मतलब अगर ट्रांसलेशन में दिक्कत आई या ट्रांसलेशन में कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर लिया जो हम अपने दैनिक जीवन में या नॉर्मली जो जनरल जो बुक्स होती हैं उनमें वो शब्द नहीं होते, फिर भी थोड़े से मतलब मान लीजिए कठिन शब्दों का यूपीएससी ने इस्तेमाल कर लिया, क्या होगा? आपको इंग्लिश वाला पेपर देखना पड़ेगा, क्वेश्चन देखना पड़ेगा, आपको डबल टाइम लग गया ना। आपने एक बार हिंदी वाला पढ़ा, फिर सोचो इसका मतलब क्या है, जरा इंग्लिश में देख लेता हूँ, मैंने इंग्लिश में देखा और जैसे इंग्लिश में देखा आपको आपका टाइम दुगना हो गया। एक क्वेश्चन में आपने दूसरे बच्चे से दुगना टाइम ले लिया। इसका मतलब क्या है कि आपकी स्पीड उस बच्चे से कहीं ज्यादा होनी चाहिए जिसका मीडियम इंग्लिश है। आपके प्रिपरेशन का देखो, जो चीजें हैं उनको आप बदल नहीं सकते। आप क्या कर सकते हो, आप अपने अंदर वो कैपेबिलिटीज डेवलप कर सकते हो जिसकी वजह से वो जो दूसरे जो आपका कॉम्पिटिटर है, ठीक है, आप उससे आगे निकल सको। तो अगर यूपीएससी इंग्लिश को प्रेफरेंस देता है, मटेरियल जो भी है, आप सारी इन्फॉर्मेशन भले ही इंग्लिश में है, आप हिंदी मीडियम रखें अपना, लेकिन साथ में इंग्लिश को भी पढ़ते चलें। एक अवेयरनेस आपके अंदर होनी चाहिए, ठीक है। जहाँ से जो सीखने को मिले वो आपको सीखना है। मैं ये नहीं कहूँगी सीखना चाहिए, ये सीखना चाहिए नहीं, चाहिए वाला शब्द हटा दो, सीखना है। अगर बनना है तो सीखना है, ठीक है। पिछले आठ दस सालों के अंदर यूपीएससी में बहुत चेंजेस आए हैं। सिर्फ इतना चेंज नहीं है कि इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ज्यादा क्वालिफाई कर रहे हैं। आपने देखा होगा उसमें भी कुछ स्ट्रीम वाले बच्चे, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है ना, डॉक्टर्स, ये ज्यादा जा रहे हैं। क्यों? कभी सोचा है आपने इस बारे में? सोचिए, सब कुछ एनालिसिस पे डिपेंड करता है, मेमोरी पावर के ऊपर डिपेंड करता है, टाइम मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है, प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। जो डॉक्टर्स होते हैं, जो एमबीबीएस की तैयारी करते हैं, जो इंजीनियर्स होते हैं, उनका कभी स्टडी पैटर्न आप देखिएगा, कितनी सारी चीज़ें, कितने फॉर्मूलाज याद करने पड़ते हैं, उनकी मेमोरी देखिएगा, उनका याद करने का तरीका देखिए, प्रैक्टिस देखिए उनकी। तो आपको अपने आप को ओवरऑल प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो लैंग्वेज आपकी हिंदी है मेंस के लिए, लेकिन पीटी आपको क्लियर करना है तो आप हिंदी के साथ साथ इंग्लिश को साथ में लेकर चलेंगे। चलना चाहिए नहीं, <laughs> लेकर चलेंगे। आपकी चॉइस नहीं है। आप यहाँ अपनी चॉइस रखोगे तो यूपीएससी कहेगा आ जाइए, हम अपनी चॉइस बताते हैं, समझे? आप लोग यहाँ जितने भी स्टूडेंट हैं, ठीक है, हिंदी मीडियम यहाँ, यहाँ तक पहुँचने के बाद भी जो बच्चा हिंदी मीडियम ऑप्ट करके जाता है ना, इसका मतलब कि 90% जो एस्पिरेंट्स हैं they belong to rural India, ग्रामीण क्षेत्र से, ठीक है। और मैं समझ सकती हूँ कि ग्रामीण क्षेत्र से निकलकर इस परीक्षा की तैयारी करना, बाहर आना, दिल्ली में रहना, ठीक है, और सब कुछ अफोर्ड करना, उस मेंटल प्रेशर को हैंडल करना, प्रिपरेशन करना, इतना भी आसान नहीं है, समझ। और फिर भी अगर आप सोच के वहाँ से उठ के यहाँ आ गए हो ना, तो मैं तो कहती हूँ कि बहुत प्राउड वाली बात है ये आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए कि आप यहाँ पर हैं, ठीक है। उनका बड़ा सहयोग है, तो उनके सहयोग को याद रखिएगा अपने पूरी प्रिपरेशन की जर्नी में, और उसी हिसाब से तैयारी करना।
ठीक है, तो तैयारी के लिए अब, अब मुझे नहीं पता आप कितने दिनों से पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन नेक्स्ट क्लास जब कल की क्लास होगी ना, उससे पहले तक आप सभी को यूपीएससी का पूरा सिलेबस पता होना चाहिए। आपने अगर इतना सा एक परसेंट भी अगर आप केयरलेस हो गए ना, जैसे अगर मैं आम भाषा में कहूँ थोड़े से आलसी हो गए ना, ठीक है, तो कंपटीशन बहुत मुश्किल होगा। आपको वो नहीं करना है, ठीक है। अगर आपका कंपटीशन इतना स्ट्रांग है ना, लाखों बच्चों के भीड़ में से आपको कहाँ आना है, जो लिमिटेड सीट्स होती हैं आठ सौ, नौ सौ, हजार, ग्यारह सौ, अगर आप चाहते हो आपका नाम वहां पे आए तो आप अपनी स्पीड बढ़ाएंगे, रीडिंग की कैपेसिटी इंक्रीज करेंगे, पढ़ने की स्पीड आप बढ़ाएंगे, समझने की स्पीड इंक्रीज करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, कोई भी चांस छोड़ना नहीं है आपको, कहीं पे भी लापरवाही नहीं करनी है, समझ गए ना। तो ये नहीं है, मुझसे ये एक्सपेक्ट नहीं करिएगा कि मैम आएंगी और आते ही history की कोई कहानी सु-, सुनाना शुरू कर देंगी, नो, मैं नहीं कर सकती हूँ, ठीक है, क्योंकि history जो सब्जेक्ट है ना, अपने आप में बहुत डायनामिक सब्जेक्ट है, मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो history का ये मतलब है ही नहीं, सोच के ही मत चलना कि history है तो हमें डेट्स याद करनी पड़ेंगी, नाम याद करना पड़ेगा, इवेंट्स एक सीक्वेंस में सब कुछ रटना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सही मायने में history क्या है ये समझना हो तो यूपीएससी का सिलेबस देखने के बाद यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखिए, और जरूर देखने हैं, देखना चाहिए नहीं, चाहिए जैसा शब्द है ही नहीं, और आप लोग, आप लोगों की डिक्शनरी में नहीं होना चाहिए, देखना चाहिए नहीं, देखना है। आप मुझे बताइए, आपकी एक ही सब्जेक्ट history है और history, अ, स्कूल वाले बच्चे भी पढ़ते हैं, कॉलेज वाले भी पढ़ते हैं, एसएससी वाले भी पढ़ रहे होंगे, है ना, अदर एग्जाम्स जितने भी हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम सब पढ़ते हैं, पीसीएस वाले भी पढ़ते हैं और आप यूपीएससी वाले भी पढ़ रहे हो, सब कुछ पता है ना यूपीएससी के बारे में, सारे फेजेस पता है, पता है कि कितना डिफिकल्टी हो, हो सकती है या कितना आसान है, मैं कितना कर सकता हूँ इसमें, ठीक है। तो जब डिसाइड कर ही लिया है तो तैयारी पूरे तरीके से करिए ना, सिर्फ ये कह देना तो काफी नहीं है ना कि I am preparing for civil services, कह देने से ही बड़ाई थोड़ी ना मिलेगी, समझ रहे हैं। जो सच है हो सकता है कभी-कभी कड़वा लगे, पर लगना चाहिए, बुरा लगना चाहिए आप लोगों को भी थोड़ा-थोड़ा, उसको तभी सुधारेंगे।
ठीक है, तो यूपीएससी का सिलेबस और जो भी सब्जेक्ट की क्लास चलेगी उसके पीवाईक्यूज देखेंगे आप। वही सब्जेक्ट अगर हर एग्जाम वाला बच्चा तैयार कर रहा है, पढ़ रहा है, तो आपके और उसके तैयारी के तरीके में फर्क क्या होगा ये भी तो पता होना चाहिए ना। समझ रहे हैं आप कि है तो वही सब्जेक्ट, लेकिन उसको कितना फैक्चुअल पढ़ना है या कॉन्सेप्चुअल पढ़ना है, कितना एनालाइज करना है, कितना समझना है, वो डिफरेंस समझ में आएगा तभी तो आप कहोगे ना कि सब्जेक्ट भले ही वही है लेकिन मैं यूपीएससी के लिए तैयारी कर रहा हूँ। तो वो अप्रोच का फर्क होना चाहिए। ठीक है, तो होमवर्क लिखिए अपना सबसे पहले। होमवर्क बहुत मिलेंगे आपको मेरी क्लासेस में, सो तैयार रहिएगा उस चीज़ के लिए। होमवर्क लिखिए, कल तक आप यूपीएससी का सिलेबस तैयार करके लाएंगे। लिखो syllabus, PT and mains both syllabus, ठीक है। और अभी हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है modern indian history हम शुरू कर रहे हैं, तो इसके पीवाईक्यूज आप देखो, ठीक है। पाँच से दस, लगभग दस सालों का आप देख लेना, ठीक है। 2013-14 से आप फॉलो करना, यूपीएससी के क्वेश्चंस देखना सारे कि यही सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट से यूपीएससी ने पीटी में कैसे क्वेश्चन पूछे हैं, प्रारंभिक परीक्षा में कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मुख्य परीक्षा में उसी चीज से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तब वो समझ में आएगा, ठीक है। और पूरी क्लास में कहीं पर भी कुछ भी डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आता, तो वो आप पूछ सकते हो, एक बार, दो बार, चार बार, पांच बार। मुझे नहीं लगता इतनी जरूरत पड़ेगी, लेकिन फिर भी पूछ लेना। ये मत सोचना कि मेरे साइड में जो बैठा वो क्या सोचेगा, इसको ये नहीं आता है क्या। छोड़ दीजिए, ये सब सोचना ही नहीं है। आप यहाँ अपने लिए आए हो, जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तब तक पूछें, कोशिश करें समझने की। तो जो नहीं समझ में आएगा उसे पूछेंगे। हिंदी के साथ साथ इंग्लिश की टर्म्स पे भी ध्यान देंगे, क्योंकि पीटी क्रैक करना है, तब मेंस आएगा। समझ गए? ठीक है, चलो तो थोड़ा सा शुरुआत करते हैं हम।
सो, जैसा कि आप जानते हो कि जो history है यूपीएससी UPSC exam में कोशिश करिएगा कल से सभी बच्चे टाइम पे आ जाएं, ठीक है, ठीक है। अब देखो सब्जेक्ट है history, और अगर आप यूपीएससी का सिलेबस देख चुके होते अच्छे से तो आपको समझ में आता कि इसी history को हमें प्रारंभिक परीक्षा में कहाँ से कितना पढ़ना है और मुख्य परीक्षा में हमें इसमें से क्या-क्या पढ़ना है। तो वो थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ, थोड़ा आइडिया मिल जाएगा आपको। जब बात प्रारंभिक परीक्षा की आती है तो यूपीएससी के सिलेबस में लिखा हुआ है भारत का इतिहास, है ना, भारत का इतिहास। अब यूपीएससी ने इतना लिख दिया भारत का इतिहास, अब आप जानो कि भारत के इतिहास में आपको पढ़ना क्या है, ठीक है। अब आपको कैसे समझ में आएगा कि भारत के इतिहास में मैं क्या पढ़ूं, कहां से पढ़ूं, तो वो कहां से समझ में आएगा बताइए, कैसे समझ में आएगा? सिलेबस में तो लिख दिया भारतीय इतिहास, लेकिन भारतीय इतिहास में क्वेश्चन कहां से पूछे जा रहे हैं ये कैसे पता चलेगा? यूपीएससी के ही पिछले वर्षों में जो पेपर हो चुके हैं वहां आप उनके प्रश्न देखें, तब आपको समझ में आएगा कि यूपीएससी इतिहास के नाम पर प्रारंभिक परीक्षा में क्वेश्चन कहां कहां से पूछता है। क्वेश्चन पूछता है प्राचीन भारत से, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत, ठीक है। But when it comes to mains examination, जब मुख्य परीक्षा की बात आती है तो यूपीएससी के सिलेबस में क्या है? मुख्य परीक्षा में इतिहास कहाँ से शुरू होता है बताइए? मेंस में यूपीएससी के सिलेबस में क्या लिखा हुआ है, कहाँ से शुरुआत होती है history की? हाँ हाँ,
सत्रह सौ सात पे। शताब्दी के मध्य।
यूपीएससी सिलेबस में क्या शब्द इस्तेमाल किया है?
सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के मध्य।
वेरी गुड, शाबाश। मिड ऑफ एटीन सेंचुरी, 18वीं शताब्दी के मध्य से। लिखिए, जो मैं यहाँ पे बोर्ड पे लिखूंगी वो आपकी कॉपी में चाहिए, समझ रहे हैं? सिर्फ सुन के हवा हवा में ये सारी चीजें कैप्चर करके लेके जाओगे, बाहर जाके हवा में रह जाएगा। कॉपी में लिखे उस चीज को।
मिड ऑफ एटीन्थ सेंचुरी। और मिड ऑफ एटीन्थ सेंचुरी का मतलब क्या है? हैं? <laughs> बी कंफर्टेबल, धीरे धीरे, क्योंकि मैं क्वेश्चन ज्यादा पूछूँगी आपसे, पहले बता देती हूँ। होमवर्क भी ज्यादा होंगे, क्वेश्चंस भी ज्यादा पूछूँगी। आप सोचेंगे मैम आएँगे दो घंटे मैम बोल, बोलती रहेंगी, हम सुनते रहेंगे, हम लिखते रहेंगे, फिर मैम चली जाएँगे। नो, ऐसा नहीं होने वाला। अठारहवीं शताब्दी के मध्य मतलब सत्रह सौ पचास से हमें भारतीय इतिहास को तैयार करना। ये मुख्य परीक्षा में लिखा हुआ है, उसके सिलेबस में लिखा हुआ है कि मेंस में जो जीएस पेपर वन है वहाँ पे history में हमें मॉडर्न इंडियन history मतलब आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ना है, वो भी अठारहवीं शताब्दी के मध्य से पढ़ना है। और इसके साथ साथ ये तो हो गया भारत का इतिहास, है ना, और इसके साथ साथ हमें और क्या पढ़ना है जीएस पेपर वन में? आधुनिक विश्व का इतिहास पढ़ना है, आधुनिक विश्व। और एक और चीज इसमें ऐड है, हाँ हाँ ठीक है, ये तो इसमें हम कवर कर लेंगे। एटीन, मिड ऑफ एटीन सेंचुरी से लेकर हम इसको वर्तमान तक हम इसे पढ़ेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ कला और संस्कृति, आर्ट एंड कल्चर भी आता है, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर, कला और संस्कृति। अच्छा, अब एक बार ध्यान से समझिए इस चीज को। जब प्रीलिम्स की बात कर रहे थे, प्रारंभिक परीक्षा की बात कर रहे थे, तो वहाँ पर हमने देखा कि क्वेश्चन प्राचीन काल से, मध्य काल से, आधुनिक काल से, मतलब भारतीय इतिहास के जितने भाग हैं, जितने डिवीजन हैं, उन तीनों ही डिवीजन से, प्राचीन, मध्य और आधुनिक, तीनों ही पार्ट से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। लेकिन मुख्य परीक्षा में यूपीएससी ने कहा मिड ऑफ एटीन्थ सेंचुरी से आपको पढ़ना है, ठीक है, और मिड ऑफ एटीन्थ सेंचुरी मतलब इसके बाद से आपको इतिहास को कवर करना है, ठीक है, और इसके साथ साथ आधुनिक विश्व का इतिहास भी इसमें शामिल कर दिया, ठीक है। अब लिखा तो इतना है, लेकिन यूपीएससी की एक खास बात है कि वो जितना दिखाई देता है ना, जितने शब्द हैं, शब्दों को तो आपको पकड़ना ही है, उनके हिसाब से तो पूरा पढ़ना ही पढ़ना है, और जो नहीं लिखा है उसको भी समझना है। आप मुझे ये बताइए कि जब कहीं पे भी अगर आपको ये कह दिया जाए कि आपको मिड ऑफ एटीन सेंचुरी के बाद से भारत को पढ़ना है, वो वहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप मुझे बताइए जब आपको 1750 तक का बैकग्राउंड, अगर वो पृष्ठभूमि आपकी तैयार नहीं है, तो क्या आप मिड ऑफ एटीन सेंचुरी से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वहां से आप क्वेश्चन का आंसर लिख पाएंगे? हम्म? नहीं ना। फॉर एग्जाम्पल देख लेते हैं अभी, मान लीजिए 1750 की यहाँ पे बात है, मिड ऑफ एटीन सेंचुरी की बात है, तो मिड ऑफ एटीन सेंचुरी में जहां से हिस्टोरिकल इवेंट्स की हम बात करें, इंपॉर्टेंट इवेंट्स, तो वहां आपने देखा होगा सत्रह प्लासी का युद्ध और बक्सर। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? 1757, गुड। बक्सर 1764। और इन दोनों युद्धों की जो सबसे खास बात है, स्टार मार्क करके लिख लेना इस चीज को, सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो ये है कि ये दोनों युद्ध के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में राजनीतिक वर्चस्व स्थापित होता चला गया। ठीक है, ये दोनों ही युद्ध भारतीय इतिहास का वो मोड़ हैं, ये वो घटनाएं हैं जिन्होंने भारत की पूरी राजनीति को बदल कर रख दिया। प्लासी का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के बीच में हुआ था। और सेम बक्सर का युद्ध भी किसके बीच में हुआ? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के बीच। अब आप सोचिए, मैं यहाँ पे एक लाइन लिख रही हूं, उसका मतलब आप ही से पूछूंगी कि इन दोनों युद्धों के बाद भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का राजनीतिक वर्चस्व स्थापित हो गया। अब इस लाइन को जरा पढ़िए, लिख लिया ना आपने, अब इसको पढ़िए, इस लाइन को सभी को पढ़ना है, कंपलसरी है ये। ये, ये लाइन पढ़ेंगे आप, ये पढ़ेंगे। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर?
कि प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध इतना इंपॉर्टेंट था कि उसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में राजनीतिक वर्चस्व स्थापित हो गया। अब यहाँ पे आप इस शब्द के ऊपर ध्यान देंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं, हम किसकी बात कर रहे हैं? भारत की बात कर रहे हैं। लेकिन युद्ध तो किसके साथ हुआ था? युद्ध कहाँ हुआ था? बंगाल। और बंगाल तो मात्र एक क्षेत्र था ना, एक प्रांत था। तो आप सोच के देखिए कि एक प्रांत में दो युद्ध हुए, एक प्रांत के लिए, एक क्षेत्र के लिए दो युद्ध हुए, और उन दोनों युद्धों की भूमिका देखिए, उसका महत्व देखिए आपकी। हमने आगे लिख दिया कि भारत की राजनीति में अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया। एक क्षेत्र में विजय इतनी बड़ी हो सकती है, एक क्षेत्र पर पाई हुई विजय का परिणाम इतना बड़ा कि भारतीय राजनीति में वर्चस्व स्थापित हो गया। यूपीएससी यही है, शब्द समझिए, विश्लेषण करिए, ठीक है। तीसरा शब्द जो इसमें बहुत ज्यादा जरूरी है, ध्यान देने वाला है, वो कौन सा है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। जरा लिखिए इसको कॉपी में, बस नाम ही लिखिए एक बार, मतलब उसका फिर देखेंगे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, पढ़ें एक बार इस नाम को, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। अब आप जरा सोचिए, एक कंपनी, कैसी कंपनी थी ये? व्यापारिक कंपनी। व्यापार के लिए ब्रिटेन से भारत में आई हुई एक कंपनी थी जिसने बंगाल में जो दो युद्ध जीते, प्लासी और बक्सर, उसके बाद भारत की राजनीति पर अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया। अब सोच के देखिए, एक व्यापारिक कंपनी के पास इतनी पावर, इतनी शक्ति, इतनी क्षमता आ कैसे गई कि जो व्यापार करने के लिए भारत में आए थे वो राजनीति में प्रवेश कर गए। समझ रहे हो आप जो मैं कहना चाह रही हूं? व्यापार किससे संबंधित है? अर्थव्यवस्था से संबंधित है ना। और विदेशी कंपनी थी, तो विदेशी कंपनी जब भी किसी भी देश में आएगी, हमारे देश में आएगी, तो हमारी सरकार, आज भी अगर कोई विदेशी कंपनी होती है तो ऐसे ही आके कहीं पे भी अपना कारखाना, फैक्ट्री लगा देते हैं क्या? गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए होती है ना। तो उस समय भारत की जो भी राजनीतिक स्थिति रही होगी, जो भी प्रांतीय क्षेत्रीय शक्तियां रही होंगी, उनसे परमिशन ली गई होगी।
वो कौन सी परिस्थितियाँ थी कि ब्रिटेन से आई हुई व्यापारिक कंपनी ने भारत के राजनीतिक शक्तियों को अपने कंट्रोल में किया, अपने नियंत्रण में किया, अपने फेवर में किया और ना सिर्फ आर्थिक रूप से वर्चस्व स्थापित किया बल्कि धीरे धीरे राजनीति में प्रवेश कर गए और राजनीतिक क्षमता इतनी हासिल कर ली कि उन्होंने भारत के बंगाल क्षेत्र, बंगाल जो मुगल साम्राज्य का सबसे समृद्ध क्षेत्र माना जाता था, बंगाल राजनीतिक रूप से भी आर्थिक रूप से भी बंगाल की बहुत अहम भूमिका है। तो बंगाल की राजनीति में प्रवेश किया, वहाँ विजय प्राप्त की और उसके बाद बाद से पूरा भारत, पूरे भारत की राजनीतिक शक्ति उनके नियंत्रण में आते हुए चली गई। तो अब मुझे बात बताइए कि ठीक है, यूपीएससी ने तो कह दिया कि मिड ऑफ एटीन सेंचुरी से पढ़ लीजिए, तो क्या सीधे सीधे प्लासी और बक्सर का युद्ध पढ़ लेने से आपको समझ में आ जाएगा? आपको ये ध्यान नहीं देना चाहिए क्या कि क्या वो परिस्थितियाँ थी कि यूरोप से कंपनीज भारत में आई, यूरोपियन कंपनीज इंडिया में आई, एशिया में आई। और इन यूरोपियन कंपनीज, हमने यहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी लिखा है कि यूरोपियन कंपनी लिखा है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इसका मतलब यूरोप से और भी कंपनी आई थी, लेकिन भारत के ऊपर आर्थिक और राजनीतिक वर्चस्व किसने स्थापित किया? ब्रिटिश ने। तो इस ये सिलेबस को पढ़ने के लिए आपको शुरुआत कहाँ से करनी पड़ेगी, फाउंडेशन कहाँ से प्रिपेयर करना पड़ेगा? आपको पहले उन परिस्थितियों को समझना पड़ेगा कि यूरोप से कंपनीज भारत में क्यों आई, वो क्या परिस्थितियाँ थी यूरोप की कंपनीज को एशिया की तरफ आना पड़ा। ठीक है, फिर दूसरा जो अहम जो, जो प्रश्न आता है इसमें वो ये है कि ठीक है, व्यापारिक कंपनियाँ यूरोप से आई, भारत तो प्राचीन काल से ही विदेशी व्यापार में जुड़ा हुआ था, प्राचीन काल से ही विदेशी व्यापार होता था ना भारत में। तो हमारी जो सबसे प्राचीन सभ्यता रही है सिंधु घाटी सभ्यता, वो भी व्यापारिक सभ्यता थी ना। अर्थव्यवस्था उसकी कैसी थी? व्यापार पर आधारित अर्थव्यवस्था थी। तो हमारी, हमारे यहाँ तो व्यापार विदेशों से शुरुआत से होता हुआ आया है, ठीक है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि व्यापार करने के लिए आई हुई कंपनियों को भारत में इतनी क्षमता, इतनी शक्ति कैसे प्राप्त हुई? भारत की परिस्थिति क्या थी उस समय? क्या ये सवाल नहीं आता आपके माइंड में? आना चाहिए ना, है ना, कि भारत की पॉलिटिकल कंडीशन क्या थी, राजनीतिक स्थिति क्या थी भारत की उस समय।
क्या भारत में किसी भी क्षेत्र में कोई भी शासन या कोई भी शासक इतना सुदृढ़, इतना शक्तिशाली नहीं था जो इस कंपनी को रोक सके? कैसा हो सकता है? ऐसा तो नहीं हो सकता कि उस समय भारत में जो क्षेत्रीय शक्तियां थी उनमें कोई भी शासक या कोई भी क्षेत्रीय शक्ति इतनी प्रभावशाली रही ही नहीं हो कि वो इनको रोक देते। लेकिन फिर भी फाइनली हुआ क्या कि ब्रिटिशर्स का वर्चस्व स्थापित हुआ। इसका मतलब हमें यहाँ पे बहुत ध्यान से ये समझना है कि जब भारत में क्षेत्रीय शक्तियां थी तो इन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा ऐसी कौन सी पॉलिसी, ऐसी कौन सी नीति को अपनाया गया कि उसने सारी क्षेत्रीय शक्तियों को अपने नियंत्रण में कर लिया और किसी को किसी को भी ये मौका ही नहीं दिया कि वो उनको रोक दे। समझ में आ रहा है आपको? यूपीएससी आपसे सीधे सीधे क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि बता दीजिए मेंस में कि, कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कारखाने कहाँ कहाँ पर थे। नहीं, वो पूछेगा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना आर्थिक वर्चस्व भारत में स्थापित किया तो आर्थिक वर्चस्व के पीछे उत्तरदायी कारक बताइए। समझ? यूपीएससी क्वेश्चन कैसे पूछता है कि भारत में अगर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का राजनीतिक वर्चस्व स्थापित हुआ तो भारत की राजनीतिक स्थिति पर दृष्टि डालिए, उस पर प्रकाश डालिए कि भारत की राजनीतिक जो स्थिति थी वो कैसी थी, कि बाहर से आई हुई एक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, एक व्यापारिक कंपनी ने भारत को राजनीतिक रूप से अपने नियंत्रण में ले लिया। तो जो दिखाई देता है यूपीएससी उसके सराउंडिंग से क्वेश्चन पूछता है। तो भले ही मेंस में आपके यूपीएससी के सिलेबस में जीएस पेपर वन में ये लिखा हो कि आपको मिड ऑफ एटीन सेंचुरी से पढ़ना है, है ना, लेकिन आपको प्रिपरेशन कहाँ से करनी है? आपको मॉडर्न इंडियन history को, आधुनिक भारत के इतिहास को कहाँ से पढ़ना है? आपको वहां से पढ़ना है जहां से यूरोपियंस भारत में आए। आपको भारतीय राजनीतिक स्थिति से पढ़ना है अठारहवीं शताब्दी की। अठारहवीं शताब्दी के मध्य से यूपीएससी ने पूछा है, हमें अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत से पढ़ना है क्योंकि वो पचास साल बहुत अहम है जिन्होंने ऐसी परिस्थितियां, ऐसा मौका, ऐसा अवसर उस कंपनी को दे दिया कि वो अपने आप को यहाँ पर उन्होंने स्टैब्लिश कर लिया और इंडिया को अपनी कॉलोनी, अपना उपनिवेश बना लिया।
समझ में आ रहा है? ये आपको पढ़ना है। अब इसके साथ साथ जैसा कि हमने एक शब्द और लिखा था यहाँ पे, कला और संस्कृति, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर भी आपको सिलेबस में दिया हुआ है, वो आपको पढ़ना है। अब कला और संस्कृति में यूपीएससी ने ऐसा तो कुछ मेंशन नहीं किया कि हम सिर्फ आधुनिक भारत से पूछेंगे। कला और संस्कृति मतलब भारत की कला और संस्कृति की बात हो रही है जिसका विकास प्राचीन काल में भी हुआ, मध्यकाल के दौरान हुआ, आधुनिक भारत तक हुआ, है ना। तो इसका मतलब क्या, किसी भी काल विशेष की कला और संस्कृति को आप बिना इतिहास को जाने समझ सकते हैं क्या? हाँ, नहीं समझ सकते ना। अच्छा, अगर मैं आपसे ये कहूं, जैसे एक एग्जाम्पल आता है कि जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए थे तो उन्होंने कहा कि भारतीय बहुत असभ्य हैं, है ना, और आपको अपने ईश्वर का धन्यवाद करना चाहिए कि उन्होंने हमें यहाँ भेज दिया, अब ये हमारे ऊपर बोझ है, इट्स वाइट मैन्स बर्डन कि हम आपको सिविलाइज बनाएंगे, है ना, कि हम आपको सिविलाइज बनाएंगे। ये उन लोगों ने, ब्रिटिशर्स ने उन लोगों के विषय में कहा जिनके यहाँ प्राचीन काल से तक्षशिला यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, नालंदा विक्रमशिला यूनिवर्सिटीज हुआ करती थी, और उन यूनिवर्सिटीज के सब्जेक्ट में सिर्फ और सिर्फ साहित्य नहीं पढ़ाया जाता था, उसके साथ साथ गणित, मैथमेटिक्स, विज्ञान के भी सब्जेक्ट हुआ करते थे, दर्शन भी पढ़ाया जाता था और विज्ञान भी पढ़ाया जाता था, है ना। चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, ये सब क्या है? इसको हम सिर्फ साहित्य ना समझें, किससे जुड़ा हुआ साहित्य है वो, किससे संबंधित साहित्य है वो, विज्ञान से जुड़ा हुआ साहित्य है। अगर आयुर्वेद है, सोचने वाली बात है कि अगर आयुर्वेद है, ठीक है, अगर औषधियों का ज्ञान है, औषधियों के ज्ञान में ये चीज है कि इस औषधि का उपयोग करने से इस रोग का उपचार हो जाएगा, इसका मतलब अगर औषधि का ज्ञान है तो रोग का ज्ञान है, और रोग का ज्ञान है तो शारीरिक संरचना का ज्ञान है। शारीरिक संरचना किसका पार्ट है? It's a part of science, biology. इसका मतलब भारतीयों को तो उस समय से सारी चीजें पता थी। हमारे, हमारा तो साहित्य ही समृद्ध नहीं है, वो सारी चीजें जितने भी क्षेत्र हैं शिक्षा के, उन सभी क्षेत्रों में भारतीय शुरुआत से ही निपुण थे। लेकिन फिर भी ब्रिटिशर्स ने आके यहाँ पे क्या बोला कि यू आर अनसिविलाइज्ड। क्यों? क्योंकि उन्होंने सोसाइटी की जो परंपराएं देखी, भारतीय समाज की जो परंपराएं, जो रीति रिवाज देखी, उन रीति रिवाज और परंपराओं के नाम पर उन्होंने उनको देखकर उन्होंने जज कर लिया कि इनको कुछ नहीं आता। समझो? तो यहाँ पर यूपीएससी के सिलेबस में जो कला, ना ना ना, पानी क्यों? यही मैंने कहा आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन होगा? आलस। ठीक है, <laughs> इसको छोड़ दीजिए। ठीक है, क्लास में कितने भी स्टूडेंट हो, मेरी सबके ऊपर ये नजर होती है कि आलस ने किसको घेरा है। ठीक है, डोंट वरी, मैं आपको बता दिया करूंगी। ठीक है, सो <laughs> कला और संस्कृति मुख्य परीक्षा में पूछा जाएगा। कला और संस्कृति के लिए हमें इतिहास की जानकारी भी होनी चाहिए। अगर किसी काल विशेष में, अगर किसी समय विशेष में, किसी शासन विशेष में कला और संस्कृति का बहुत ज्यादा विकास हुआ, ठीक है, लिखो इस लाइन को लिखो, अगर किसी काल विशेष में अथवा शासन विशेष में कला और संस्कृति का तीव्र विकास हुआ तो इसका तात्पर्य है कि हम्म, रुक जाइए, अब इसका जो तात्पर्य है वो आप बताएंगे। अब इसका तात्पर्य क्या होगा? किसी समय विशेष में, किसी शासन विशेष में कला और संस्कृति, कला साहित्य, कला और संस्कृति का अगर विकास होता है तो इसका अर्थ क्या समझा जाए? शाबाश, वेरी गुड, कि संरक्षण प्राप्त था, कला और संस्कृति को संरक्षण प्राप्त था। फिर आप ये देखोगे कि वो जो विकास हुआ वो कला के किस किस क्षेत्र में विकास हुआ, समझ रहे हो? कला के किस किस क्षेत्र में विकास हुआ है, अगर उस समय में साहित्य की रचना हुई है, अगर लिटरेचर डेवलप हुआ, और वो जो लिटरेचर है, देखो बहुत ध्यान से समझना शब्दों को, साहित्य, लिटरेचर, साहित्य किस तरीके का साहित्य है, क्या वो राजाओं की प्रशंसा और उनकी उपलब्धियों से जुड़ा हुआ है, क्या वो धर्म से संबंधित साहित्य है, क्या वो समाज में जो भी परिस्थितियां थी उनसे प्रभावित साहित्य है, क्या क्या राजाओं से प्रभावित साहित्य है, वो साहित्य कैसा है, ये ये चीज बताती है कि उस समय जो राजा या जो शासन था वो कितने मुक्त विचारधारा का था, कितना धर्मनिरपेक्ष था। समझ में आ रहा है आपको कैसे डिफरेंशिएट करोगे आप? अगर साहित्य है और साहित्य अगर बहुत ज्यादा राजनीतिक है, बहुत ज्यादा धार्मिक है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या समझा जाएगा कि साहित्य की रचना जो लोग कर रहे थे उनके ऊपर राजनीति का प्रभाव बहुत ज्यादा था। तो एक बात बताइए कि जब राजनीति का प्रभाव बहुत ज्यादा रहेगा तो लिखने वाला मुक्त रूप से लिखेगा विचार और अपनी जो अभिव्यक्ति है, जो अपने विचार हैं उनको स्वतंत्र रूप से अभिव्यक्त कर पाएगा क्या? हाँ, नहीं कर पाएगा ना। अगर बहुत ज्यादा धार्मिक है इसका मतलब उस उस समय विशेष में धर्म का प्रभाव सबसे ज्यादा था, धर्म को सबसे ज्यादा अहमियत, सबसे ज्यादा मुख्य माना जाता था। अगर साहित्य में, अगर उस समय के साहित्य में आपको वैज्ञानिक साहित्य भी दिखाई देता है, कुछ विकासात्मक सामाजिक साहित्य भी दिखाई देता है, तब आप क्या कहोगे कि अगर मान लीजिए जो अभी हमने जैसे एग्जाम्पल में कहा कि चरक संहिता थी, है ना, सुश्रुत संहिता थी, ठीक है, और धर्म से संबंधित प्राचीन काल में धर्म से संबंधित साहित्य भी हमें देखने को मिलता है, मतलब धार्मिक साहित्य भी है, धर्मनिरपेक्ष साहित्य भी है। तो अगर किसी समय विशेष में अगर सब तरीके का साहित्य विकसित हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि उस समय विचारों की पूर्ण स्वतंत्रता थी, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता थी।
ठीक है, राज्य का भी संरक्षण प्राप्त था। और इन सभी क्षेत्र, जिन जिन क्षेत्रों का साहित्य मौजूद है, इसका मतलब उन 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 क्षेत्रों में शिक्षा के केंद्र भी मौजूद होंगे। जो भी विद्यालय रहे होंगे, विश्वविद्यालय रहे होंगे, जो भी शिक्षा का केंद्र रहा होगा, उन सब में, उनमें अधिकांश में मुख्यतः इन विषयों की जानकारी दी जाती होगी। तो आपको ये एनालाइज करके चलना पड़ेगा, ठीक है। उसी तरीके से अगर यहाँ पे कला की बात की जाए तो चाहे वो चित्रकला हो, चाहे वो मूर्ति कला हो, चित्रकला और मूर्ति कला, ये बताइए ये कैसी कलाएं हैं, क्या इनमें विचार अभिव्यक्त नहीं होते? मूर्ति बनाने वाले के मन में जो भी विचार चल रहा है, जैसा भाव चल रहा है, जैसा उसने इमेज अपने माइंड में बनाया है, वो वैसा का वैसा तब उतारेगा जब उसे ये डर ना हो कि जो विचार मेरे मन में है उसे मैं अभिव्यक्त कर दूं तो मेरे साथ क्या होगा। तो चित्रकला, मूर्तिकला, ये सिर्फ और सिर्फ उस समय की कला के बारे में नहीं बताते, ये ये भी बताते हैं कि उस समय की राजनीति कैसी रही होगी। समझ में आ रहा है मैं क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ? कि चित्रों के माध्यम से, मूर्तियों के माध्यम से, साहित्य के माध्यम से हमें सिर्फ कला और संस्कृति की जानकारी नहीं मिलती, जिस समय में उनकी रचना, उनका विकास हुआ है, उस समय की राजनीतिक स्थिति के बारे में भी पता चलता है। और एक बात बताइए, अगर मैं अभी आप लोगों को बोलूं कि आप कुछ ड्रॉ करिए, कुछ बनाइए आप, तो आपके सब्जेक्ट्स क्या-क्या होंगे, किस-किस थीम पर, किस-किस विषय पर आप कुछ भी, कोई भी पेंटिंग या मूर्ति बनाना चाहोगे, बताइए बताइए सब्जेक्ट क्या हो सकते हैं आपके? हम्म, बताइए बताइए, अभी कुछ बताना चाह रहे थे आप। हाँ, सोशल, हम्म, ओके, हो सकता है। और ठीक है, देखो वो चित्र तो आपने बचपन में बहुत बनाए होंगे ना, स्कूल में एक दूसरे को ग्रीटिंग कार्ड्स देते थे तो उसमें पहाड़ बनता था, नदी बनती थी, पहाड़ के पीछे से वो सूरज बनता था, ठीक है, फिर वो न, वो है ना, फिर वो नदी बह के आती थी, फिर नीचे एक झोपड़ी होती थी, है ना? फिर वो छोटे छोटे पौधे फूल वगैरह बनते थे, तो सबने बनाया होगा ना। वो सब क्यों? क्यों कहीं ना कहीं वो जो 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 प्राकृतिक है ना, जो जो नेचुरल सीनरी है, है ना, वो हमारे माइंड में है, हम उसको हमेशा अपने साथ रखते हैं। उसके अलावा आप क्या बन, बनाते हो? जब भी अगर आपसे अभी बन, बोला जाए कुछ बनाने को, तो आप क्या करोगे, किस तरीके की थीम सेलेक्ट करोगे बताइए? लिखने के लिए, चित्र बनाने के लिए कौन से थीम हो सकते हैं आपके? आपके थीम वही होंगे जो आपके जीवन के अनुभव से जुड़े हुए होंगे। आपने अपने समाज में, अपने आसपास में जो देखा होगा, जो महसूस किया होगा, उसी से रिलेटेड आपका थीम होगा, है ना? यही होगा ना। इसका मतलब उस समय का अगर साहित्य लिखा हुआ है, चित्र बनाए हुए हैं, मूर्तियां बनी हुई हैं, तो उन लोगों ने भी जब इन कलाओं का विकास किया होगा तो उस समय समाज की स्थिति भी वैसी रही होगी। जैसा भाव उन मूर्तियों में दिखाई देगा, जो सब्जेक्ट्स, जो थीम उन मूर्तियों के होंगे, चित्रों के होंगे, इसका मतलब समाज पे उन चीजों का प्रभाव रहा होगा। तो आप मुझे बताइए कि यूपीएससी सीधे सीधे पूछने वाला पेपर है क्या? सीधे सीधे पूछ लिया? नहीं ना, यूपीएससी तो पूछ लेता है। बताइए, मध्यकाल के दौरान भारत जो मंदिर थे, मंदिरों में मूर्ति कला का जो इस्तेमाल किया गया था, उनसे समाज की कितनी जानकारी मिलती है? अब बच्चा पढ़ना शुरू करे, अब उसने पढ़ना शुरू किया मध्यकाल के दौरान, अब वो सोचा हाँ मध्यकाल तो मैंने पढ़ा है, फिर आगे वो पढ़े अगला शब्द मंदिर स्थापत्य कला में, हाँ हाँ थोड़ा थोड़ा पढ़ा है, फिर फिर उसमें आ गया मूर्ति कला, थोड़ी सी ये भी पढ़ी थी, लेकिन वो तो पूछा ही नहीं है ना, पूछा क्या है, पूछ लिया समाज, ठीक है। तो ये कैसे समझ में आएगा कि ना तो आपको मध्यकाल के बारे में लिखना है, ना आपको मंदिर स्थापत्य के बारे में लिखना है, ना आपको मूर्ति कला के बारे में लिखना है, आपको लिखना है उन मूर्तियों में जो सब्जेक्ट जो उन्होंने रखे, जो थीम उन्होंने रखे, जो विषय रखे, उनको देखकर आप उस समाज को कैसे बता सकते हो। मूर्तियों से, चित्रों से समाज के दर्शन कैसे होते हैं, साहित्य से उस समय के समाज के बारे में कैसे पता होता है। ये है विश्लेषणात्मक अध्ययन, और यही आपको यूपीएससी क्रैक करने के लिए करना है।
तो कोई भी सब्जेक्ट आपका ऐसा सब्जेक्ट है ही नहीं जिसको आप रट के एग्जाम में बैठ जाएं, ठीक है। वो एनालिसिस, विश्लेषण करना, समझ डेवलप करना आपको करना है, करना चाहिए नहीं, वो समझ डेवलप करनी है। और यकीन मानिएगा, अगर आप सही तरीके से अगर अंडरस्टैंडिंग बना के चलोगे, कॉन्सेप्ट क्लियर करके चलोगे, तो यूपीएससी के पेपर में जब आप बैठोगे ना, तो हो सकता है आपको शुरुआत में कुछ क्वेश्चन ऐसे मिल जाएं जिसके बारे में हो सकता है कभी कुछ कम पढ़ा हुआ हो या ना ही पढ़ा हुआ हो, लेकिन अगर आपको एनालाइज करने की हैबिट बन चुकी है, ठीक है, तो जो नहीं आता है ना उस पर भी आंसर लिख कर आओगे, और ये आपकी क्लासेस में मैं खुद प्रूफ करवा दूंगी आपसे, ठीक है, क्योंकि यूपीएससी है भाई, कहीं से कुछ भी पूछ देता है, तो एक दो क्वेश्चन तो ऐसे मान के चले आएंगे ही आएंगे जिसके बारे में आपको लगेगा कि ये तो मैंने सीधे सीधे पढ़ा ही नहीं है। लेकिन क्या आपके पास वो संभावना है कि आप छोड़ दें उसे? हाँ, रिस्क ले सकते हैं इतना? नहीं ना। तो आपको अपने आप को वैसे प्रिपेयर करना है कि जो नहीं आता उस पर भी आंसर लिख के आना है। यूपीएससी तो बहुत स्मार्ट है ही, तो अगर आपको यूपीएससी को क्लियर करना है तो आपको तो उससे ज्यादा स्मार्ट बनना पड़ेगा, स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी, एनालाइज करना पड़ेगा, ठीक है। और एनालाइज कैसे करेंगे? जैसे हम अपने इसी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के ही जो पहला जो हमने वर्ड लिखा था मिड ऑफ एटीन सेंचुरी, उसी से समझ सकते हैं कि हमें कैसे पढ़ना है। जब हमने लिखा मिड ऑफ एटीन सेंचुरी, तो इसके बाद के इस, इस समय के बाद से हमें इतिहास को पढ़ना है, आधुनिक भारत के इतिहास के नाम पे, ठीक है। तो वो विश्लेषण कैसे आएगा, वो एनालिटिकल अप्रोच आपके अंदर कैसे आएगी, आपको ध्यान क्या देना है कि कोई भी इवेंट हुआ, कोई भी हिस्टोरिकल इवेंट है, कोई भी ऐतिहासिक घटना है, ठीक है, उस घटना के पीछे कोई ना कोई कारण अवश्य होगा। बिना कारण के कोई घटना या कोई कार्य हो ही नहीं सकता, तो उसके पीछे कारण होगा। उस घटना की कोई एक प्रक्रिया अवश्य रही होगी, कोई एक प्रोसेस जरूर रही होगी, ठीक है। तो आपको कारण पे ध्यान देना है, आपको उसकी प्रक्रिया पे ध्यान देना।
फिर जो घटना हुई उसका कोई ना कोई प्रभाव अवश्य रहा होगा और जरूरी नहीं है कि उसका प्रभाव सभी लोगों पर, समाज के प्रत्येक वर्ग पर समान रूप से पड़ा हो। समझ में आ रहा है आपको ये जो मैंने अभी बात कही कि किसी भी घटना का प्रभाव समाज के अलग-अलग वर्गों पर अलग-अलग पड़ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें उसके प्रभाव को भी ध्यान से पढ़ना है, समझना है। और एक उस घटना का अंतिम परिणाम रहा होगा, उसका परिणाम, उसका रिजल्ट रहा होगा। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए आपको history पढ़नी है। ठीक है, कि कोई भी घटना हुई उसके पीछे कारण क्या थे। ठीक है, हम्म, हम्म, हम्म। उस घटना की प्रक्रिया क्या, किस तरीके से वो घटना घटित हुई। ठीक है, उसके बाद उस घटना का कहां पर किस पर कैसा प्रभाव पड़ा और उसके अंतिम रूप से उसके परिणाम क्या रहे। ठीक है, चलो अभी आप पूरा modern indian history में से कोई भी इवेंट आप बताइए जो भी आपको याद हो, बोलिए, कोई भी, कुछ भी याद, क्या याद आता है? ब्रिटिशर्स की नीतियां, भू राजस्व नीतियां पढ़ा है, स्थायी बंदोबस्त है ना, किसमें
तथ्यात्मक पढ़ा है पर उसमें चिंता नहीं।
चिंतन नहीं किया, अभी वही करना है। अब एक बात बताइए, जब स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की ब्रिटिशर्स ने, ठीक है, तो उसमें भू राजस्व को निश्चित करने की जरूरत क्यों पड़ गई? कारण क्या था? भू राजस्व नीतियों में अगर उन्होंने स्थायी बंदोबस्त को चुना, इसका मतलब जो राजस्व होगा वो निश्चित किया गया, राजस्व निश्चित किया गया। बहुत ध्यान से समझना आप लोग, मतलब जनरली क्या होता है, बच्चे बहुत जल्दी जल्दी में पढ़ के हुए चले जाते हैं, उसको सिर्फ रट के चले जाते हैं, हाँ भू राजस्व था, उस उस क्षेत्र में था, ठीक है। अब उसका प्रभाव किस किस के ऊपर पड़ा वो तो पता नहीं, पर इतना पता है किसानों की हालत खराब हो गई थी, है ना भाई। भू राजस्व में स्थायी बंदोबस्त ही क्यों अपनाया? हाँ हाँ
आर्थिक रूप से ब्रिटेन को संबंध या सुविधाओं को पूर्ति करना।
हम्म, आप एक बात बताइए, जब आपको मान लीजिए आप कहीं छोटे छोटे एग्जाम्पल्स लेते हैं, अभी मान लीजिए घर से खर्चे आते होंगे ना, पॉकेट मनी अभी घर से आती होगी, ठीक है। अब मान लीजिए कभी घर से पांच हजार आ जाएं, कभी दस आ जाएं, कभी पंद्रह आ जाएं, तो मान लीजिए किसी महीने में पंद्रह हजार आ गए, आप खुश? आप खुश हो गए, आपने खूब खाया, खूब मौज मस्ती की, आपको लगा कि अगले महीने भी इतने ही आएंगे। अब अगले महीने डैडी ने बोल दिया, बेटा पिछले महीने पंद्रह दिए थे ना, इस महीने उसी में काम चलाओ। अब आपने तो वो तो उसी महीने का समझ के खर्च कर दिया, अब इस महीने क्या किया जाए? फिर अपने दोस्तों से बोला जाए, है ना। फिर आप परेशान होके अपने डैडी को क्या बोलोगे, एक काम करिए, आपको जितना देना हो ना हर महीने फिक्स कर दीजिए, ताकि हम किसी भ्रम में ना रहें। <laughs> समझ रहे कि हमारे पास फिर जो होगा हम उसमें उस तरीके से मैनेज करेंगे, तो इनकम मस्ट बी फिक्स्ड, समझ रहे हो। तो ब्रिटिशर्स भी परेशान थे बेचारे, हालांकि बेचारे तो कहना नहीं चाहिए उनको, लेकिन जो जो व्यवस्था थी, जब हम ये स्थायी बंदोबस्त को डिटेल में पढ़ेंगे तो उनकी हालत भी काफी हद तक जमींदारों बेचारों वाली कर दी थी, ठीक है, उसको जब पढ़ेंगे तो डिटेल में बताऊंगी। तो ब्रिटिशर्स का ऑब्जेक्टिव था कि उनके पास आय का एक निश्चित संसाधन हो, आय निश्चित हो उनकी, ठीक है, तब ताकि वो अपने सारे खर्चे मेंटेन कर सकें उसी के अकॉर्डिंग, इसीलिए उन्होंने स्थायी बंदोबस्त को चुना, ठीक है। लेकिन अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आय निश्चित की गई वो किसानों के ऊपर निश्चित की गई थी कि जमींदारों के ऊपर निश्चित की गई थी? हम्म? बताइए। जो राजस्व की जो दर निश्चित की गई थी, जो राजस्व निश्चित हुआ था, वो जमींदारों के लिए निश्चित था या किसानों के ऊपर निश्चित था? हाँ, जमींदारों के लिए निश्चित था। जमींदारों को बोला गया था एक तरफ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, एक तरफ जमींदार और दूसरी तरफ किसान। इनको कहा गया कि आप एक निश्चित राजस्व निश्चित समय सीमा में जमा करेंगे, ठीक है। तो राजस्व जो निश्चित था वो जमींदार के लिए था। अब जमींदार अपनी मर्जी से जो चाहे जितना चाहे वो किसानों से वसूल कर सकता। समझ में आ रहा? तो यहाँ पे इसीलिए मैंने ये एक एग्जाम्पल लिया है ताकि आपको समझना है कि अगर कोई भी नीति अपनाई गई तो उस नीति के पीछे कोई कारण रहा होगा।
फिर उसकी अपनी एक प्रक्रिया रही होगी, उसको लागू करने की अपनी एक प्रक्रिया रही होगी। ठीक है, स्टेटमेंट में यही आ गया कि किसानों को निश्चित राजस्व देना पड़ता था। तो क्या किसानों को निश्चित राजस्व देना पड़ता था? किसानों के लिए निश्चित नहीं था, निश्चित तो जमींदार के लिए था। अब आप खुद सोचिए, अगर इसको निश्चित राजस्व देना है, एक निश्चित समय पर देना ही देना है, वो जमा कराना ही है, चाहे अकाल पड़ जाए, चाहे जो कंडीशन हो, समझ रहे हो, इसको वो राजस्व अदा करना है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास। अगर वो नहीं किया तो जमींदारी किसी और को ट्रांसफर हो जाएगी। तो अब ये क्या करेंगे, ये ये महोदय क्या करेंगे, ये क्या कोशिश करेंगे कि किसानों से ज्यादा से ज्यादा वसूला जाए, और अगर किसी वर्ष अगर अकाल भी पड़ गया तो क्या ये कुछ रियायत बरतेंगे इनके ऊपर? नहीं बरतेंगे, क्योंकि अगर किसानों से जबरदस्ती अगर राजस्व नहीं लिया गया तो उनकी जमींदारी चली जाएगी। तो यहां से शुरू होता है अत्याचार, एक्सप्लॉइटेशन, समझ गए? और आप सोच भी नहीं सकते कि किसी एक नीति का क्या प्रभाव पड़ सकता है, किस किस वर्ग पर, समाज के किस किस वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। ये जो पॉलिसी हम डिस्कस कर रहे हैं, जो एग्जाम्पल हमने लिया भू राजस्व नीति का, उससे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पर क्या प्रभाव पड़ा? उसका प्रभाव पड़ा कि उसकी आय निश्चित हो गई। जमींदार पर इसका प्रभाव अलग पड़ा कि इनकी पोजीशन समाज में स्ट्रांग हो गई, सामाजिक दबदबा बना इनका, है ना। और जो शासन करने वाले थे उनके साथ अच्छा मेलजोल बना तो राजनीतिक शक्ति भी आई, है ना, आर्थिक रूप से समृद्धि भी आई इनके पास। किसान के ऊपर इसका प्रभाव अलग पड़ा। किसान के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा? उनकी आर्थिक स्थिति कमजोर। और क्या सिर्फ आर्थिक प्रभाव पड़ा होगा? क्या मानसिक प्रभाव नहीं पड़ा होगा? क्या सामाजिक प्रभाव नहीं पड़ा होगा? पड़ा होगा ना। आप सोच के देखिए कि जिस वर्ष इसके पास राजस्व अदा करने के लिए कुछ नहीं होगा, उस वर्ष इसने राजस्व कहाँ से लिया होगा? इसने वो कर्ज लिया होगा। और जब इसने कर्ज लिया होगा तो किससे लिया होगा? सेठ साहूकारों से, मनी लेंडर्स से। जब उनसे कर्ज लिया होगा तो क्या कह के लिया होगा कि इस वर्ष आप दे दीजिए, अगले वर्ष जो फसल होगी उसमें से हम आपको लौटा देंगे। अब एक बात बताइए, अगले वर्ष होगी तो उतनी जितनी उस भूमि की क्षमता है, है ना? और हर वर्ष प्रति वर्ष जितना उत्पादन होता है, अगर उसका कुछ कहते हैं कि कुछ कुछ क्षेत्रों में तो 50 प्रतिशत तक जो उत्पादन था वो राजस्व में ही चला जाता था उनका। तो आप सोच के देखिए कि अगले वर्ष अगर अच्छी खासी फ़सल हो भी गई तो वो उतनी ही होगी ना, ऑन एन एवरेज जितनी होती आई है, जिस जितनी उस भूमि की उत्पादकता है, तो उस उस वर्ष का राजस्व भी देगा वो, अपने परिवार के लिए भी रखेगा, और जो उन्होंने ब्याज पे लिया है कर्जा वो भी चुकाएँगे। तो क्या पूरा कर्जा एक साथ चुका देंगे? नहीं। फिर कहेंगे कि सेठ जी बाकी अगले वर्ष ले लेना, अगले वर्ष ले लेना, और फिर वही खाते में अगली तारीख जुड़ती जाएगी। और फिर साहूकार जी बोलेंगे देखो भैया आठ दस सालों से आप जो चुका रहे हो ना वो तो सिर्फ़ ब्याज था, मूल तो बाकी है, अब इतना ज़्यादा हो चुका है, अब हम आपको बर्दाश्त नहीं करेंगे, आप एक काम करो अपनी जमीन हमारे नाम कर दो, आप अपना घर हमारे नाम कर दो, आप अपने बच्चों को हमारे यहाँ पर काम पे लगा दीजिए। आ गए ना, दास प्रथा आ गई ना। तो क्या नहीं लगता आपको कि इन्हीं इन्हीं परंपराओं, इन्हीं नीतियों का एक परिणाम भारत में ये भी रहा कि बाल विवाह जैसी जैसी कुरीतियाँ भारत में आई? कि उन गरीब किसानों ने क्या सोचा कि हमारी बच्चियों की शादी जल्दी हो जाए ताकि इसके साथ कोई दुर्घटना ना हो। तो कोई एक नीति अलग-अलग वर्ग के ऊपर कैसा प्रभाव डाल सकती है, ये अलग-अलग ही होगा, एक जैसा प्रभाव किसी के ऊपर नहीं होगा। और अंतिम रूप से इसका परिणाम क्या सामने आया? अंतिम रूप से इसका परिणाम ये आया सामने कि समय-समय पर किसान विद्रोह हुए, है ना, किसान विद्रोह हुए, क्योंकि किसान जब बर्बाद होगा, आप सोच के देखिए, हम एक शब्द बोल देते हैं कि भारत के किसान, किसान। आज भी इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा आज भी एग्रीकल्चर सेक्टर पर डिपेंडेंट है, कृषि और सहायक क्षेत्रों पर निर्भर है। तो उस समय भारत की जो जनसंख्या थी उसका लग, लगभग कितना कितना प्रतिशत आपको लगता है कि कृषि क्षेत्र में इन्वॉल्व होगा? मोर देन 90। तो आप सोच के देखिए तो कि आप, हाँ, जब हम कहते हैं कि किसान, भारतीय किसान पर प्रभाव पड़ा, तो ये समझ लीजिए majority population of India was suffered.
है ना? भारत की अधिकांश जनसंख्या उस उस पूरे, उस जो नीति थी, उसका प्रभाव झेल रही थी। अगर किसानों का विद्रोह होगा तो मतलब पूरे कहीं ना कहीं भारत की पूरी जनसंख्या के ऊपर उसका प्रभाव है, वो उसमें शामिल है। ठीक है? और तब एक विचार आता है कि अगर हमारी सरकार रही होती, अगर हमारा खुद का शासन रहा होता तो क्या ऐसी ही नीतियाँ होती? तो तब क्या विचार आया? स्वयं के शासन का विचार आया, स्वशासन का विचार आया, है ना? तो चीज़ें कनेक्ट होती हैं एक दूसरे से, ऐसे आपको टॉपिक्स को कनेक्ट करके चलना है। कैसे पढ़ना है ये समझ में आ रहा है आपको? एनालाइज करके पढ़ना है। ऐसा नहीं करना कि कोई भी एक इवेंट है उसको वहीं की वहीं रट लिया, नहीं, वो आपको उतना हेल्प नहीं करेगा, आपको एनालाइज करके पढ़ना है। और आप देखिएगा जैसे जैसे modern indian history आपका कंप्लीट होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ modern indian history में हेल्प नहीं मिलेगी, इवन आपको ऐसे राइटिंग में भी हेल्प मिलेगी, आपकी खुद की एक अप्रोच डेवलप होगी, आंसर राइटिंग की एक अप्रोच डेवलप होगी। पीटी प्लस मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से हमारी क्लासेस होंगी, ठीक है। टॉपिक ऐसे ही चलेंगे, इंटरैक्टिव सेशंस होंगे, ठीक है। ये नहीं होगा कि पूजा मैम ही पढ़ाएँगी, हमें तो चुप रहना है, नहीं। आगे आगे की क्लासेस में जितना मैं बोलूँगी उतना आपको भी बोलना पड़ेगा, ठीक है, बोलना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, समझ में आ रहा है? ठीक है। कोई क्वेश्चन, कोई डाउट पूछ लीजिए।
मैं मैं देख रहा हूँ कि अधिकतर आज बीमारी के साथ साथ इलाज भी बता रहे हैं, हम इलाज को और अप्लाई क्यों नहीं कर पा रहे?
हम्म हम्म
आपने बोला कि बच्चे का सिलेबस आपको देख दे तो करना तो हम क्यों नहीं देख के आ रहे हैं?
हम्म
अधिकतर पर रजिस्ट्रेशन हो रहा है क्या रहा है?
हम्म।
आज बीमारी के साथ इलाज भी बता रहे हैं, फिर भी अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, क्यों नहीं कर पा रहे?
<laughs> ये तो मेरा सवाल होना चाहिए था।
मैं हम हमको लग रहा
आज आप, अच्छा आप, मैं बताती हूँ, चलो ठीक है, मैं बताती हूँ आपके दृष्टिकोण से, मैं बताने की कोशिश करती हूँ इसे कि आपको पता है कि यूपीएससी की तैयारी करनी, यूपीएससी ने सिलेबस भी दे दिया, यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी आपके पास हैं, है ना, आप इजीली उसको यूपीएससी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब आपके, आपको पता है क्या करना है, आपके पास सोर्स भी है, लेकिन फिर भी आप उसको अप्लाई नहीं कर रहे। उसके पीछे पता है क्या क्या रीजन है? क्योंकि आप अपने ऊपर ध्यान देने के बजाय अपने सराउंडिंग में ध्यान देते हैं। आप अपने आसपास ध्यान देते हैं, बिल्कुल आप अपने आसपास ध्यान देते हैं। आप ये देखते हैं कि दूसरा जो है जिसने मुझसे एक महीने पहले तैयारी शुरू की है वो कैसे पढ़ रहा है, आप उसको फॉलो करना शुरू कर देते हो। आप जब इंस्टीट्यूट से बाहर निकलते हो, बहुत सारा मटेरियल आपको दुकान में दिखाई देता है और आप ये खड़े होके देखना शुरू कर देते हो, ये वाली किताब तो बहुत बिक रही है, तो चलो पढ़नी हो या नहीं पढ़नी हो, ये किताब मेरे पास भी होनी तो चाहिए, तो लेके रख लेते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, आपने जो खुद से करना चाहिए था वो करने के बजाय आप दूसरों के ऊपर रिलाय करते हो, अपने आसपास देखते हो, आसपास से प्रभावित होते हो। और इसमें कोई मतलब दोराय नहीं है कि जो एरिया हब होगा, जहां पे बहुत भीड़ दिखाई देगी आपको एस्पिरेंट्स की, जहां पे आपको मटेरियल बहुत ज्यादा दिखाई देगा, वहां खुद के ऊपर इंसान को भरोसा कम ही होता है, दूसरों के ऊपर ज्यादा होता है। ठीक है कि दूसरा जिस तरीके से लिख रहा है वही सही है, मैं तो सही हूं ही नहीं। सोच के देखिए कितने क्रिटिक हैं आप अपने लिए। खुद से ज्यादा भरोसा पड़ोसी पे। अभी आप नोट्स लिखना शुरू करेंगे ना, और अगर किसी ने अपनी नोटबुक में लिखने से पहले ऐसे लाइनें बना दी, आपने शुरू में ऐसे लिखना शुरू कर दिया था और आपके पड़ोस में जो बैठा हुआ उसने ऐसे थोड़ा मार्जिन दोनों साइड में छोड़ दिया, अगले पेज में ही आप भी सोचोगे इसका कोई मतलब हो सकता है, कोई तो फायदा इसका होगा। अब उसने जब ये इस तरीके से मार्जिन छोड़ा था तो या तो उससे पूछिए इसके पीछे कारण क्या है, इससे क्या होगा, उससे जानिए पहले कि उसके पीछे वजह क्या थी। अगर वो कारण जानने के बाद आपको लगता है कि आपके लिए भी यूजफुल है, आपको करना चाहिए, तो आप करें, देखा देखी में ना करें। पहले अपनी सुने, बाद में दूसरी की। और ये भी एक सत्य है कि आप आए तो या तो सेल्फ मोटिवेटेड होंगे या घर वालों ने धक्के मारे होंगे, है ना। सेल्फ मोटिवेटेड भी जो रहे होंगे, देखो नाराज होने वाली बात है नहीं, ठीक है,
आपके पास है तो फिर हमारी क्या?
ठीक है। तो जब आप लोग जब सोच के आए होंगे ना कि मुझे आईएएस बनना है, आईएएस बनना है, तो खुद की काबिलियत को आपने बाद में तलाशा होगा कि मैं कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं। वो सेल्फ मोटिवेशन भी कब आया होगा, पहले दूसरों को देखा होगा कि ये आईएएस बना हुआ है, आगे पीछे गाड़ियां चल रही हैं, कितना भव्य दृश्य है ये, कितनी पावर है आईएएस में, ये कर सकता है, मैं कर सकता हूँ क्या, मैं कर सकती हूँ क्या। फिर आपने खुद से पूछा होगा, पहले दूसरे को देखकर आपको अच्छा लगा होगा, तो मतलब यहाँ पे ये आता है, पहले आप अपनी काबिलियत देखिए, आप यूपीएससी का सिलेबस देखिए, क्वेश्चंस देखिए, और वो देखकर अगर आपको लगता है कि यस आप कर सकते हैं, आपका एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, एक एम होना चाहिए, ठीक है। बाकी बन चुके, बन चुके होंगे, बन रहे हैं, बन रहे होंगे, बनेंगे। आप अपना देखें, दूसरे को बनते हुए देखकर जो बनने आता है उसे डिफिकल्टी होती है, क्योंकि पूरी प्रिपरेशन के दौरान वो दूसरों को देखकर पढ़ता है। जो सब्जेक्ट खुद रात में रिवीजन कर रहा होगा history का और बगल वाले ने पॉलिटी का रिवीजन कर रखा है, स्टार्ट कर रखा है, तो दिमाग में आ गया इसका तो history कल कंप्लीट हो गया, इसने पॉलिटी शुरू कर दिया, मेरे तो अभी तीस पन्ने बाकी हैं। फिर आप पन्नों के हिसाब से आप रटना शुरू करते हो, जल्दी जल्दी पन्ने पढ़ दूंगा, जल्दी से खत्म करूं ताकि आज ही इसके बराबर पहुंच जाऊं, मैं पॉलिटी शुरू कर दूं आज ही। और यकीन मानिएगा, अपने आप को जरा थोड़ा सा ऑब्जर्व करिएगा आप, जब आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे होते हैं तो आप सच में देखिएगा कि आप सच में सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। आप हिंदी पढ़ रहे होते हैं या इंग्लिश पढ़ रहे होते हैं, समझ में आ रहा है मैं क्या कह रही हूँ? हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है, जो आपका मीडियम है, आप बस वो पढ़ रहे होते हैं। वहां जो लिखा हुआ है वो लाइनें पढ़ रहे होते हैं। अगर विषय पढ़ रहे होते तो उसका अर्थ समझ रहे होते, पन्ने नहीं गिनते। पन्ने गिन के मत पढ़ना, पेजेस मत काउंट करो, टॉपिक के हिसाब से डिसाइड करिए, सही तरीके से पढ़ाई करिए। जो पढ़ रहे हो उसको लिख कर भी पढ़ना शुरू करो। जो कीवर्ड्स यूज होते हैं, है ना, मुख्य मुख्य जो शब्द होंगे उनको लिख कर पढ़ना शुरू करिए, याद होगा, समझना शुरू करिए। पढ़ने के बाद अपने दिमाग में उस चीज को दोहराइए। जरूरी नहीं है मतलब ऑल the time बस आपके सामने किताब खुली रहनी चाहिए, नहीं, जो पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज करिए अपने दिमाग में, ठीक है। यूपीएससी के क्वेश्चंस आपके होमवर्क में लिखाया है ना मैंने, सिलेबस और पीवाईक्यूज देख के आने आपको, वो कल तक होना चाहिए। अगर दस सालों को बहुत भारी लग रहा है तो पांच साल के क्वेश्चन देख कर आएंगे आप, ठीक है। फिर नेक्स्ट फाइव इयर्स का टारगेट कल आपको दिया जाएगा। समझ में आ रहा है? सबसे पहले खुद को डिसिप्लिन में लेकर आइए, अनुशासन में लेकर आइए, जो जरूरी है उसे करिए, ठीक है। भले ही आलस आएगा लेकिन आपको करना है।
शायद अगर दशरथ मांझी आज मोटिवेशन सुनकर भी लोग दशरथ मांझी की तरह नहीं बन पा रहे हैं। क्योंकि दशरथ मांझी किसी के मोटिवेशन है कुछ सुने भी बगैर तोड़े भी वो बन गया, आखिर क्या कारण है?
हम्म। खुद पे विश्वास था, खुद का एक तरीका। आप देखो, जब तक आप अपने आप को नहीं बदलोगे ना, जब तक आप अपने आप को नहीं बदलोगे, आपको पता है कि क्या करना है। फॉर एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। मान लीजिए अभी कोई जान पहचान वाला अभी क्लास में आ जाए, ठीक है, या फिर आपको बाहर से आपको मैसेज कर रहा हूँ बार बार कि पांच मिनट के लिए क्लास से बाहर आइए, तो आप पहली बार उसे मैसेज करोगे कि मैं क्लास में हूँ, बाद में मिलता हूँ, तो बाद में मिलती हूँ। फिर उसको दोबारा मैसेज आए, अभी बाहर आओ, तो आप दूसरी बार में उसको मैसेज करोगे एनीथिंग अर्जेंट। तीसरी बार फिर वो बोल देता है अरे बाहर आ, तो आप क्या करोगे? तुरंत क्लास से बाहर। और बाहर जाके चाहे उसको इतनी कोई विपत्ति नहीं आई हुई हो कि एक घंटे में तो कुछ ही हो जाएगा, ऐसा भले कोई काम ना हो, लेकिन फिर भी तीसरी बार उसने कहा बाहर चले जाते हो। मुझे बताइए, सुबह से शाम तक आपके दिमाग में भी आपका खुद, आपका मन, आपकी अंतरात्मा आपको बोलती होगी ये काम कर ले, है ना? लेकिन आप क्या सोचते कर, कर लेंगे, अभी तो सुबह ही हुई है, दोपहर में कर लेंगे। फिर बोलते सिलेबस के लिए बोला था मैम ने, हाँ हाँ अभी तो पूरा दिन बाकी है, शाम में पढ़ लेंगे। फिर शाम में हाँ खाना खा के सिलेबस देख लेंगे, सोने से पहले तो मैं सिलेबस कर ही लूंगा, एक बार कवर देख ही लूंगा मैं।
क्यों करना उनका इंटरेस्ट नहीं है तो फिर
क्योंकि खुद की नहीं सुनते हैं, क्योंकि खुद से ज्यादा दूसरे पर विश्वास है, इसलिए दूसरे ने तीन बार अगर बुला दिया तो तुरंत बाहर चले जाएंगे। लेकिन अगर खुद ने बुलाया, खुद अपना मन दस बार बोलते रहता उठ जा, मान जा, और अपने मन की भी तब सुनते हैं जब अपना मन खुद ये बोलता है ना जा मत कर, बाकी सबने तो कर लिया होगा, तब हाँ अरे हाँ सही कह रहे हो। इसका मतलब क्या है? आपका जीवन आपसे नियंत्रित ही नहीं हो रहा है, आप, आप, आप आपका जीवन दूसरों से नियंत्रित हो रहा है।
तुम्हारे एजुकेशन सिस्टम सही नहीं है लोगों
हाँ, आपका जो ज्यादातर ये प्रॉब्लम किसी एक बच्चे की नहीं है, ये सबकी है। आज अनुभव करिएगा, ठीक है, सभी लोग टालेंगे और इसमें से मेजोरिटी वो स्टूडेंट है जो रात में सोने के टाइम पर सिलेबस पढ़ेंगे, और कुछ तो ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे कि दो बजे से ही तो क्लास है, कल भी एक बजे के आसपास है, क्लास से थोड़ी देर पहले देख लेंगे, कोई बात नहीं, या फिर कोई बात नहीं, नहीं देखा होगा तो बगल वाले से पूछ लेंगे, बगल वाला तो पढ़ के आया ही होगा। अब देखो, खुद से ज्यादा बगल वाले पे विश्वास है, तो आत्मनियंत्रण।
मैम ये इंटरेस्ट को कैसे बनाया जैसे इंटरेस्ट नहीं है तो क्यों जब वो बनना चाह रहा तो उसमें क्या व्यवधान है कि मैं समाज करा दूंगा?
व्यवधान आप खुद हैं। इन, हर चीज में इंटरेस्ट आना जरूरी नहीं है। आप एक चीज ध्यान से समझ लीजिए कि जो काम आप करने आए हो उसके लिए जो जरूरी है वो आपको करना है, आपकी रुचि हो या ना हो। आप जो बाहर से खाना खाते होंगे टिफिन से तो आपकी रुचि का तो बन के नहीं आता होगा, लेकिन खाना आपकी जरूरत है तो आप खाते हो। तो ये समझ लीजिए कि हर काम आपकी चॉइस से नहीं हो सकता। और अगर आपकी चॉइस बन नहीं रही है कि मैं यूपीएससी का सिलेबस पढ़ लूं या मैं पीवाईक्यूज देख लूं, इसका मतलब आप फोर्सफुली आए हुए हो। फिर आप खुद से पूछिए कि क्यों आए हो, फिर जहां इंटरेस्ट है वहां जाइए। समझ रहे हो आप? अगर आपने चुन लिया यूपीएससी करना है तो यूपीएससी की जो जरूरत है उसको पूरा करना पड़ेगा, जो नियम है उसको फॉलो करना पड़ेगा। और ये सिर्फ आपकी प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट है पूरी पूरी साल पढ़कर चले जाते हैं। पीवाईक्यूज पता है कब देखते हैं? पीवाईक्यूज देखते हैं जब पीटी आ जाता है ना पास डेढ़ दो महीने, तब सोचते हैं चलो थोड़ी प्रैक्टिस कर ली जाए। प्रैक्टिस के लिए जरा आठ दस सालों के क्वेश्चन पेपर देख लिए जाएं, और तब क्वेश्चन पेपर देख के सोचते अच्छा ऐसे पूछता है यूपीएससी। फिर सोचते हैं कि अरे इस साल वाले पेपर में मेरे तो तीस ही क्वेश्चन सही हुए। फिर सोचना शुरू करता है मैंने एक साल क्या पढ़ा। फिर सेल्फ डाउट क्रिएट होता है, बड़ा सारा क्वेश्चन मार्क आता है, एक साल से मैं कर क्या रहा था। फिर ब्लेम करना शुरू करते हैं, मेरे रूममेट की वजह से पढ़ नहीं पाया मैं, मेरी फैमिली मैटर्स की वजह से पढ़ नहीं पाया मैं। अरे परिस्थितियां तो शुरू से आपके सामने थी ना, आपने सही तरीका सही टाइम पे नहीं अपनाया। समझ रहे हो? अनुशासन में रहें, यहाँ बहुत भीड़ है, ठीक है। जितनी देर बाहर घूमेंगे भीड़ में उतना डाइवर्ट होंगे। अब बस याद ये रहे कि घर से झोला उठा के जब आए थे तो ये भीड़ साथ में चल रही थी कि आप आए थे, है ना। अपने आप को देखिए, अपन अपना एम अपना टारगेट याद करिए, समझ गए? जो जरूरत है वो करना है। आप खुद सोचिए, अगर आप एग्जाम के पास यूपीएससी के क्वेश्चंस देखोगे और आपको ये रियलाइज हुआ कि इस तरीके से यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, इस तरीके से तो मैंने पढ़ा ही नहीं, एंशिएंट और मेडावल history के आंसर राइटिंग की कॉपियां भर दी, बाद में पता चला एंशिएंट और मेडावल से मेंस में क्वेश्चन ही नहीं आते। जो क्वेश्चन आता है वो सोसाइटी आर्ट एंड कल्चर से रिलेट करके आता है कोई क्वेश्चन। जब आप क्वेश्चन देखते हो तो आपको समझ में आता है कि मुझे कितना पढ़ना है, सिलेबस के किस पोर्शन को कितना पढ़ना है, ये तब समझ में आता है जब आप पीवाईक्यूज देखते हो। ठीक है, तो ये तो आपका परम कर्तव्य है कि तैयारी शुरू करने से पहले आप उसके पूछे हुए क्वेश्चंस देखें, आपको ये तो पता चले कि जो आप पढ़ रहे हो उससे क्वेश्चन किस तरीके से फॉर्म होगा, क्वेश्चन कैसा बनेगा। अगर यही नहीं पता क्वेश्चन कैसा बनेगा तो आप अपने तरीके से पढ़ते जाएंगे, या जो भी आपको तरीका बता देगा उसके हिसाब से आप पढ़ते जाएंगे। ठीक है, लास्ट मोमेंट में पीवाईक्यूज देखना बहुत रिस्की होता है, क्योंकि अगर एक बार दिमाग में ये आ गया कि मैंने इस तरीके से नहीं पढ़ा, कि इस तरीके का भी क्वेश्चन आता है क्या, ये मैं कैसे कर पाऊंगा, तो आपके पूरे साल भर के प्रिपरेशन के ऊपर बहुत बड़ा डाउट क्रिएट कर देता है। तो इतना बड़ा ब्लंडर खुद के साथ ना करें। मेजॉरिटी स्टूडेंट, मेजॉरिटी एस्पिरेंट्स यही गलती करते हैं। वो सोचते हैं सिलेबस साल भर में कंप्लीट होगा, साल भर में हम भी देख लेंगे सिलेबस में क्या क्या है। ठीक है, वो ना करें। प्रैक्टिस के लिए जनरली बच्चों को ये लगता है कि पहले सिलेबस खत्म तो हो जाए, एक बार एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाए, उसके बाद उसके क्वेश्चन सॉल्व करने शुरू करेंगे हम। ऐसे लगता है ना कि एक बार सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम उसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्यों? अरे सब्जेक्ट खत्म होने का वेट क्यों कर रहे हो? टॉपिक वाइज आप करिए ना प्रैक्टिस। एक टॉपिक तो एक दो दिन तीन दिन में खत्म हो जाता है ना, करें प्रैक्टिस उसकी। मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन अभी थोड़ी देर पहले आपको बोला था, यूपीएससी ने पूछा कि मध्यकाल के दौरान मंदिर स्थापत्य में, मंदिरों में जो मूर्ति कला का इस्तेमाल किया गया, उन मूर्तियों से उस समय के समाज के बारे में क्या पता चलता है। अब ये क्वेश्चन मैंने बोला तो आपके दिमाग में क्या आया कि जब मैं मूर्ति कला पढ़ूं तो मेरे माइंड में ये होना चाहिए कि इन मूर्तियों से उस समाज के बारे में क्या पता चलता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब क्वेश्चन आपने पहले देख लिया तो अब जब आप उस चीज को पढ़ना शुरू करोगे तो क्वेश्चन भी आपके दिमाग में होगा, उस तरीके से आप पढ़ना शुरू करोगे। ये फायदा होता है क्वेश्चन पहले देखने का। और आप यकीन मानो, इस तरीके से पढ़ना शुरू करिए, आप क्वेश्चन देखिए, उस तरीके से पढ़ना शुरू करिए, आपको भीड़ की तरफ देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लाखों की भीड़ जो एग्जाम में बैठती है, लाखों की भीड़ सेलेक्ट नहीं होती है, बात ध्यान रखिए।
वैसे अपन लिस्ट में हिंदी और इंग्लिश मीडियम का रिजल्ट रेशियो तो करो डेटा है।
क्या?
मतलब जो इतने मिनट इतने परसेंटाइल हिंदी मीडियम सेलेक्ट हुई या इतने परसेंटाइल इंग्लिश मीडियम तो नहीं करते ना। हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं कितने परसेंट हिंदी मीडियम को है?
वो तो एनालिसिस बाद में आ ही जाता है ना, कितने बच्चे हिंदी माध्यम वाले सेलेक्ट हुए हैं। ठीक है, ये जो जरूरत है वो आपको करना है। ठीक है, देखो आप आपस में अगर कुछ ऐसा चिंतन करोगे फिर वो बताना पड़े क्या।
क्यों किया क्यों किया क्यों किया तो इंटरेस्ट नहीं उसको है तो उसने नींद पूरी करके नहीं आया। ये होती है।
हम्म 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 मैं क्यों बताऊं? <laughs> अच्छा हाँ, सुनिए सुनिए, देखिए आपने आपने अभी देखो अगर इसका जवाब मैं ही दे दूंगी, ठीक है, तो फिर आप तो फिर सोचोगे कि अब मैम ने बता ही दिया, तो आप क्या सोचते हो, समय मैं अपना समय बचा लेता हूं, मैम ने तो बता ही दिया। तो क्वेश्चन टॉपिक से कैसे आते हैं, किस तरीके से पूछा जाएगा, पूरे का पूरा डिपेंडेंट मत बनिए किसी पे। ठीक है, ठीक है, आप जो काम करना है जरूरी है वो आप खुद करेंगे। तो कल आप पांच साल के क्वेश्चन पेपर देख के आएंगे, ठीक है, और सिलेबस पूरा आपको पता होना चाहिए पीटी और मेंस का, और उसका प्रिंट आउट निकाल के अपने साथ रखिए। ठीक है, कल सभी के पास प्रिंट आउट होना चाहिए सिलेबस का। ठीक है, हाँ हाँ, वो अब आप देखिए आपको कैसे अरेंज करना है। ठीक है, वो मेरा काम नहीं है, मैंने मुझे जो, जो बताना था वो मैंने बताया और कल मैं चेक करूंगी। ठीक है, चलो अब ये देखते हैं कि हम पूरा modern indian history को किस तरीके से पढ़ेंगे, किस सीक्वेंस में पढ़ेंगे, क्या हमारी अप्रोच होगी। ठीक है, चलो आपस में बातें नहीं। आधुनिक भारत का इतिहास, ठीक है, तो इसे आपने ये तो देख लिया कि एंशिएंट में, सॉरी पीटी में और मेंस में क्या डिफरेंस है, सिलेबस तो आपने देख लिया। अब हम इसे अलग अलग फेजेस में पढ़ेंगे प्री कम मेंस के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो जो शुरुआत का जो फेज होगा वो हम पढ़ेंगे सत्रह सौ सात से सत्रह सौ पचास ले लेते, 1707 से 1750, ठीक है। और कुछ टॉपिक तो हम 1707 से पहले के कवर करेंगे इसमें, हम्म, क्योंकि 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई और उसके बाद जो मुगल साम्राज्य था, जो सेंट्रलाइज्ड जो अथॉरिटी थी, वो वीक होती हुई चली गई, ठीक है। तो 1707 भी हम इसे कंसीडर कर सकते हैं और हम इससे यूरोपियन कंपनीज के आगमन से यहाँ तक 1750 तक पढ़ेंगे। अगला जो फेज होगा, जो अगला चरण होगा, उससे हम पढ़ेंगे 1750 से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक सब, ठीक है। 1750 से अठारह सौ सत्तावन तक। 1750 के बाद से ये समझ लीजिए कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सुप्रीमेसी स्टैब्लिश हुआ इंडिया में, आर्थिक और राजनीतिक वर्चस्व की स्थापना हुई, ठीक है। और उन्होंने भारत में नीतियां लागू करना शुरू किया, आर्थिक नीति, राजनीतिक नीति, ये तो वो सभी हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है, इस फेज में। इसके बाद अगला जो चरण होगा वो हम पढ़ेंगे 1858 से 1885 तक। अठारह सौ सत्तावन में एक ऐसी घटना हुई जिसकी वजह से बहुत बड़ा एक राजनीतिक परिवर्तन हुआ भारत में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे बड़ा परिणाम ये था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से पावर ले ली गई और पावर ट्रांसफर किसके पास हुई? ब्रिटिश ताज के हाथों में भारत का शासन चला गया। भारत का शासन ब्रिटिश कंपनी के हाथों से ब्रिटिश ताज के पास चला गया, ठीक है। इसका मतलब अठारह सौ अट्ठावन से जो भी नीतियां बनाई गई होंगी, बनी होंगी, वो किसके द्वारा बनाई जा रही हैं? ब्रिटिश ताज के द्वारा, वहां की पार्लियामेंट, वहां की संसद के द्वारा, ठीक है। अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ पचासी, बहुत ध्यान से समझते हुए चलना, ठीक है। अठारह सौ अट्ठावन, सॉरी, अट्ठावन से पचासी, eighteen fifty eight to eighteen eighty five. अब ये डेट हमने क्यों ली 1885? कांग्रेस का गठन। अब देखो ये तो पता है कि कांग्रेस का गठन हुआ, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस क्या है?
इंडियन और ब्रिटिश का राजनीतिक तालमेल बिठाना था, ब्रिटिश शोषण कर रही थी। इंडियन जो जो राजनेता थे उनके साथ सहयोग का मतलब देखा जाए तो भारत से ही शासन करना था कि जो विद्रोह कर रहे, विद्रोह की भावना पैदा हो रही थी वो ना हो, इसलिए उन्होंने एक कहते ना
सेफ्टी वाल्व के बारे में बता रहे हैं आप?
बीच का बीच।
नेताओं का एक मंच प्रदान करना।
चलिए ठीक है। 1885 ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस समय आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन हुआ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। कभी इसका मतलब समझा है? समझिए। उस समय में जब भारत में व्यक्ति अपने आप को अपने क्षेत्र के हिसाब से बताता था कि मैं किस क्षेत्र से बिलोंग करता हूं, पहचान क्या होती थी? क्षेत्रीय पहचान हुआ करती थी, रीजनल आइडेंटिटी हुआ करती थी। उस समय कुछ ऐसा परिवर्तन होना कि जिसकी वजह से राजनीतिक रूप से जो लोग जागरूक हुए, मतलब एक ऐसी राजनीतिक चेतना का आ जाना, एक वो कॉन्शियसनेस आना, पॉलिटिकली अवेयर हो जाना, और ये, ये इस लेवल की अवेयरनेस आ जाना कि हमारी जो एक पहचान है वो क्या है कि हम सभी भारतीय हैं, मतलब एक पहचान, एक पहचान, एक आइडेंटिटी। सा, बाकी सारी पहचानों को छोड़ करके किस क्षेत्र से बिलोंग करते हो, क्षेत्र, किस वर्ग से बिलोंग करते, किस जाति से बिलोंग करते, किस धर्म से बिलोंग करते, कुछ नहीं, एक पहचान, कौन सी? भारतीय। किसी क्षेत्र विशेष की बात नहीं करनी, बात कैसी होगी? राष्ट्रीय स्तर की बात होगी। तो क्षेत्रों से परे हटकर अपनी सोच को कहाँ तक लेके जाना, राष्ट्र के स्तर पर पहुँचना, मतलब राष्ट्रवाद, जो राष्ट्रवाद की जो भावना थी वो आ जाना। इसका मतलब अठारह सौ अट्ठावन, 1858 के बाद भारत के शिक्षित वर्ग में कुछ ऐसी चेतना जागृत हुई होगी, कुछ जागरूकता, कुछ अवेयरनेस वो आई होगी पॉलिटिकली कि उन्होंने किस बारे में सोचना शुरू कर दिया, उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट के बारे में सोचना शुरू किया। ठीक है, और कांग्रेस का मतलब क्या होता है? किसी एक स्थान पर सबका इकट्ठा होना।
कांग्रेस का मतलब क्या होता है? एक जगह मिलना और इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों को वहां पर डिस्कस करना, उस पर चर्चाएं करना। और वो चर्चा कौन करेगा? वो चर्चा कौन करेगा? भारतीय करेगा। भारतीय कांग्रेस नहीं, आप गलत ले जाओगे उसे। कांग्रेस शब्द का मतलब है कि एक जगह इकट्ठे होकर बातचीत करना, मीटिंग करना, ठीक है, समझ रहे हो? तो कांग्रेस शब्द का मतलब है ये। और इस जब सब लोग इकट्ठे होंगे, जब सब लोग इकट्ठे होंगे तो ये लोग कौन है बताइए, कौन है ये? वेरी गुड, समझ गए आप जल्दी। तो किन लोगों की मीटिंग है ये, किन लोगों की कांग्रेस है ये? भारतीय लोगों की कांग्रेस है, भारतीय लोगों की मीटिंग है ये। इस पर जो डिस्कशन होगा, किन मुद्दों पर डिस्कशन होगा? राष्ट्रीय मुद्दों पर डिस्कशन होगा। तो अठारह सौ अट्ठावन के बाद से जो पॉलिटिकल अवेयरनेस इंडिया में आई, ठीक है, उसने भारत में अठारह सौ पचासी तक आते आते एक बड़े स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का एक राजनीतिक मंच तैयार किया, ठीक है। तो ये इसीलिए हमने इसको एक अलग फेज में रखा 1885। क्लियर है? इसके बाद नेक्स्ट फेज जो हम पढ़ेंगे वो 1885 से लिखो, 85 लिख लो, 1915, 1915 तक। अब इस 1915 को भी हम देखो, 1885 से 1915 तक का टाइम हमने रखा है क्योंकि इस समय तक जो कांग्रेस थी वो एक अलग तरीके से काम कर रही थी, ठीक है। 1915 के बाद जो फेज शुरू हुआ, भारतीय स्वतंत्रता के आंदोलन के लिए जो फेज शुरू हुआ, उसे हम गांधीयन पीरियड के नाम से पढ़ते हैं, गांधी युग के नाम से पढ़ते हैं, ठीक है, आफ्टर 1915, या हम इसे लिख सकते हैं कि 1915 के बाद का भारत, या 1947 तक, ठीक है, 1915 से 1947, ठीक। अब ये जो फेज है 1885 से 1915 तक, इसको भी हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, 1885 से लेकर 1905 तक पढ़ेंगे, देखो, जब कांग्रेस का गठन हो, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन हुआ, मतलब एक अखिल भारतीय स्तर का जब एक राजनीतिक मंच बना, तो जो भी नेता थे उनकी विचारधारा ये थी कि ब्रिटिश सरकार के साथ मिलकर उनके सहयोग से हमें राज संवैधानिक सुधार कराने हैं। क्या उद्देश्य था उनका? हमें संवैधानिक सुधार कराने हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की बात थी और उन संवैधानिक सुधारों के माध्यम से हमें भारतीयों का प्रतिनिधित्व लाना है भारत की सरकार। मेरी इन बातों को समझ पा रहे हो आप? हाँ, संवैधानिक सुधार और भारतीयों का प्रतिनिधित्व, शासन में भारतीयों का प्रतिनिधित्व, ये शब्द क्यों आया होगा? आप सोच के देखिए, जब अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा, ब्रिटेन के संसद के द्वारा भारत के लिए जब कानून बनाए जाते थे, नीतियाँ बनाई जाती थी, ठीक है, तो जो शिक्षित भारतीय थे उन्होंने क्या सोचना शुरू किया कि ब्रिटेन की जो संसद है उसमें जो लोग हैं वो ब्रिटेन की जनता के द्वारा चुने हुए हैं। ब्रिटेन की जनता के द्वारा चुने हुए लोग ब्रिटेन के लिए तो कानून बनाएँगे ही बनाएँगे, क्योंकि उनको उन्हीं की जनता ने चुना है। अब उनको चुना गया है जनता के द्वारा, इसका मतलब उनका उत्तरदायित्व तो भी किसके प्रति है? जनता के प्रति है। They are responsible, the government is responsible for the citizens. लेकिन यही ब्रिटिश संसद भारतीयों के लिए भी कानून बना रही है, जबकि एक भी भारतीय उस शासन में है ही नहीं, भारतीयों का कोई प्रतिनिधित्व, कोई रिप्रेजेंटेशन है ही नहीं। तो जिन लोगों को ब्रिटेन की जनता ने चुना है वो लोग कैसे ये समझ पाएँगे कि भारत की जनता की जरूरतें क्या हैं, उनकी डिमांड्स क्या हैं, भारत की परिस्थितियों के बारे में कैसे पता होगा उनको, वो भारत के लिए कानून कैसे बना सकते हैं। तो जो शिक्षित वर्ग था, और बहुत खास बात है ये अठारह सौ सत्तावन के जब क्रांति हुई थी तो यही शिक्षित वर्ग था जिसने क्रांति का समर्थन नहीं किया। इसी शिक्षित वर्ग ने क्रांति का समर्थन नहीं किया था, ये सोचकर कि अगर क्रांति का समर्थन किया जाएगा और क्रांति अगर सफल हो गई तो क्रांति के मुख्य नेता कौन थे? हम्म, मुगल सम्राट थे ना। तो उन्होंने सोचा कि अगर क्रांति सफल हो गई, दोबारा से मुगल सत्ता आ जाएगी, वही राजशाही, वही राजतंत्र आ जाएगा, ठीक है। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती है?
हाँ?
वो संवैधानिक
इनका इन इनका तरीका क्या है शासन करने का? ये संवैधानिक तरीकों से विधि बनाकर फिर शासन करते हैं। तो हमें उसी राजतंत्र में वापस नहीं जाना है। सुधार करना था उनको, इसलिए उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में समर्थन नहीं किया। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब ब्रिटिश रूल आया 1858 से, जब ब्रिटिश ताज ने भारत के लिए नीतियां बनानी शुरू की, तो उन शिक्षित भारतीयों की उम्मीदें बताइए कम होंगी कि ज्यादा होंगी सरकार के प्रति? ज्यादा होंगी। और तब वो बड़े उत्सुक हुए, बड़े खुश हुए कि अच्छा अब ब्रिटिश ताज ही हमारा भारत का भी शासन देखेगा। तो इसका मतलब जिस तरीके के रिफॉर्म्स उन्होंने ब्रिटेन में करके रखे हुए हैं, जैसी सुविधाएं, जितने राइट्स, अधिकार उन्होंने अपनी जनता को दे रखे हैं, वैसे ही अधिकार वो भारतीयों को भी देंगे। और 1858 के बाद बाद से उन्होंने ब्रिटेन की गवर्नमेंट से डिमांड करना शुरू किया कि हमारा भी प्रेजेंटेशन होना चाहिए, हमारा प्रतिनिधित्व होना चाहिए। और जब उनको लगा कि ब्रिटेन की सरकार ब्रिटेन में अलग शासन कर रही है, तभी तो उन्होंने कहा, भारत, भारत में कहा गया कि this is not the British rule in India, Bharat में ये ब्रिटिश शासन नहीं है। ठीक है कि यही ब्रिटिश शासन ब्रिटिशर्स के लिए अलग है और भारतीयों के लिए अलग है। तब उन्होंने अपना खुद का एक राजनीतिक मंच बनाना निश्चित किया। तब भारत में एक बड़े राजनीतिक मंच की शुरुआत हुई, अखिल भारतीय स्तर का राजनीतिक मंच, इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन किया गया। तो ये वही उन्हीं शिक्षित लोगों के द्वारा, राजनीतिक रूप से जागरूक लोगों के द्वारा बनाया गया राजनीतिक मंच था ये। इनको पता था कि अगर सीधे सीधे क्रांति करके अगर ब्रिटिशर्स को भगा भी दिया जाएगा तो इसका लाभ क्या होगा? क्या इनके जाने के बाद जो भारत की जनता है, क्या उसके पास कोई राजनीतिक व्यवस्था का कोई प्रारूप है क्या? कोई फॉर्मेट है कि हम इस तरीके का पॉलिटिकल सिस्टम एस्टैब्लिश करेंगे? अगर वो नहीं है तो हमें इन्हीं संवैधानिक अधिकारों का उपयोग करके पहले एक पॉलिटिकल सिस्टम बनाना है। लोगों को जागरूक तो किया जाए। आप सोच के देखिए, आज डिजिटल मीडिया का समय है, ठीक है, आज आपको क्लास खत्म हो गई है क्या? हाँ हेलो, क्लास खत्म हो गई ना? ना, कॉपी बाहर, कॉपी बाहर, बिल्कुल कॉपी बाहर। जब तक मैं क्लास से बाहर ना जाऊं कॉपी बैग में नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो आप सोच के देखिए कि आज आप एक मैसेज सेकंड्स में आप, आप उसे कितने लोगों के बीच में पहुंचा सकते हैं ना। आप सोच के देखिए, आज आप किसी भी बात को अपनी सरकार तक पहुंचा सकते हो, है ना, क्योंकि आपको ये विश्वास है कि मेरे देश की जो सरकार है वो लोकतांत्रिक सरकार है, मैंने चुनाव किया है उसका। हालांकि बहुत सारे लोग इस क्लास में ऐसे बैठे होंगे जो वोट नहीं डाल रहे होंगे, है ना? ठीक है, लेकिन फिर भी आप क्या कहते हो कि भले ही मैंने वोट डाला या नहीं डाला, लेकिन लोकतांत्रिक सरकार है, जिम्मेदार सरकार है, जनता के प्रति जिम्मेदार सरकार है, तो मैं अपनी बात उन तक कह सकता हूँ। ये आज का आपका विश्वास है। लेकिन 1885 के समय में जिन लोगों ने जागरूक होके मंच बनाया, उस समय उनका उद्देश्य क्या रहा होगा कि पहले जिस जनता के लिए हम ये राजनीतिक मंच बना रहे हैं, उस जनता को ये तो बताया जाए कि तुम्हारे राजनीतिक अधिकार क्या हैं। और सोच के देखिए, जिन्होंने राजतंत्र देखे हों, जिन्होंने ब्रिटिश कंपनी का राज देखा हो, जिन्होंने जमींदारों का शोषण देखा हो, उनसे अगर जाके कोई ये कहे कि भाई साहब, क्योंकि आप इस देश के नागरिक हैं तो आपका प्रतिनिधित्व होना चाहिए सरकार में, आप अपनी मांग रख सकते हैं। तो आप सोच के देखिए कि उस व्यक्ति को विश्वास होगा पहली बात तो कि जो कह रहा है वो सही कह रहा है, नहीं होगा, क्योंकि उसने ऐसा शासन नहीं देखा, उसे उस राजनीतिक व्यवस्था के बारे में पता ही नहीं। तो वो मंच जो बनाया गया था उसका उद्देश्य यही था कि पूरे अखिल भारतीय स्तर पर लोगों को पहले राजनीतिक रूप से जागरूक किया जाए, वो अवेयरनेस लेकर आई जाए, पॉलिटिकल अवेयरनेस, ये लोकतंत्र क्या होता है पहले ये समझाया जाए, ठीक है, और फिर एकजुट होकर संवैधानिक सुधार किए जाएं, फिर शासन का हिस्सा बना जाए। 1885 में ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी, अपने आप में बहुत बड़ा चेंज था ये, समझ गए। अब 1885 के बाद जो हमने यहाँ पे जो फेज लिखा टिल 1915, 1915 तक, इसको भी हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया। वो इसलिए शुरुआत में जो नेता इसमें शामिल थे उनकी विचारधारा यही थी कि हमें ब्रिटिश सरकार की जो राजनीतिक व्यवस्था है उसके हिसाब से शासन का सहयोग करते हुए संवैधानिक सुधार करने, संविधान में सुधार होगा तो भारतीयों को प्रतिनिधित्व मिलेगा, ठीक है। तो सरकार से सहयोग कर कर चल रहे थे, इसलिए उन्होंने अपना तरीका क्या अपनाया, याचिका दायर करना, प्रार्थना पत्र लिखना, और अगर इनसे काम नहीं चला तो विरोध करना किसी नीति का। अब यही काम 1905 तक करते रहे वो, मतलब उनकी जो विचारधारा थी वो विचारधारा कैसी थी, बहुत ही नरम विचारधारा थी, इसलिए इसे नरमपंथी विचारधारा का युग कहा जाता है।
लिखें, लिख रहे हैं ना? ये बताना ना पड़े मुझे कि ये लिख लीजिए और ये मत लिखिए, ठीक है। तो नरमपंथी विचारधारा का युग था ये 1905 तक, और दूसरा फेज 1905 से 1915। तो अब एक बात बताइए, ऐसा 1905 में क्या हुआ होगा कि जिसकी वजह से ये फेज ही चेंज हो गया? 1905 में बंगाल का विभाजन, और बंगाल के विभाजन में ऐसा क्या खास था, क्या विशेष था कि उसने कांग्रेस के नेताओं, मतलब जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में मौजूद जो नेता थे, उन्हीं के विचारों में भेदभाव ला दिया। भेदभाव का मतलब डिफरेंसेस, मतलब अलग-अलग विचारधाराएं आ गई।
कोशिश की गई बहुत ज़्यादा।
हम्म, अच्छा, चलो इंडिया का मैप बनाइए। ये जो एरिया है बंगाल, तो 1905 में जब बंगाल को विभाजित किया गया तो विभाजन ऐसे किया, ठीक, इस तरीके से विभाजित किया गया। ये कौन सा हो गया, दिशा के हिसाब से बताइए, डायरेक्शन वाइज ये कौन सा हो गया, इसे कहा गया पूर्वी बंगाल, और ये कौन सा हो गया, पश्चिमी बंगाल। तो जब बंगाल का विभाजन किया तो सरकार के द्वारा ये कहा गया, ब्रिटिश सरकार ने कहा कि हमने ये विभाजन इसलिए किया है क्योंकि बंगाल बड़ा क्षेत्र है, जनसंख्या भी बहुत ज्यादा है, तो प्रशासनिक दृष्टि से बड़ी कठिनाई होती है, तो इसको विभाजित कर दिया जाएगा तो प्रशासनिक सुधार किए जाएंगे। तो भारतीयों ने पूछा, बंगालवासियों ने पूछा, उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर प्रशासनिक अगर दृष्टिकोण अगर आपने रखा है तो ये विभाजन पूर्वी और पश्चिमी ही क्यों, ये उत्तरी और दक्षिणी भी हो सकता था, है ना, पूर्वी और पश्चिमी ही क्यों?
तो पूर्वी और पश्चिमी इसलिए किया गया क्योंकि पूर्वी जो हिस्सा था बंगाल का, उसमें बहुसंख्यक जनसंख्या मुस्लिम जनसंख्या थी और पश्चिमी बंगाल की बहुसंख्यक जनसंख्या हिंदू जनसंख्या थी। ठीक है, तो भारतीयों का दृष्टिकोण क्या कि आपने तो हिंदू और मुस्लिम दोनों जनसंख्या के बीच में एक विभाजन किया है। और ऐसा क्यों, क्यों किया गया ऐसा बताइए? क्योंकि ये जो एरिया था, पूरा बंगाल वाला एरिया था, ये राजनीतिक रूप से सबसे ज्यादा, जिसे कहते हैं ना एक्टिव, है ना, पॉलिटिकली एक्टिव, राजनीतिक चेतना यहाँ पे सबसे ज्यादा प्रभावी थी। 1885 के बाद से, आईएनसी के फॉर्मेशन के बाद से राजनीतिक चेतना का जो विकास हुआ था उसका सबसे ज्यादा प्रभाव बंगाल वाले क्षेत्र में देखा गया। और ब्रिटिश सरकार को डर लगने लग गया कि अगर इन लोगों को नहीं रोका गया तो हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होने वाली है, बड़ी मुश्किल में पड़ जाएँगे। तब उन्होंने सोचा कि जो राजनीतिक चेतना है उसको तोड़ा जाए और उसको तोड़ने के लिए इनको याद दिलाया जाए कि आप एक नहीं हो, आप जो कह रहे हो ना हम भारतीय हैं, हम राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे लेकर आएँगे, तो इनको याद दिलाओ कि तुम धर्म के आधार पर अलग-अलग हो, राष्ट्रीय नहीं क्षेत्रीय मुद्दों के हिसाब से लड़ाओ इनको। तब उन्होंने बंगाल का विभाजन पूर्वी और पश्चिमी बंगाल के आधार पर किया। और जब जस्टिफिकेशन मांगा गया ब्रिटिश गवर्नमेंट से, तो जब पूछा गया कि ऐसा क्यों, तो उन्होंने कहा, अब देखो उनकी, उनकी समझ देखना, उनकी कूटनीति देखना, जब उनसे जब कारण की बात हुई तो उन्होंने कहा कि पूर्वी और पश्चिमी विभाजन इसलिए किया गया क्योंकि जो पूर्वी क्षेत्र में अधिकांश जनसंख्या है वो पिछड़ी हुई है, वहाँ पर आर्थिक स्तर कम है, शिक्षा का स्तर कम है, वहाँ पर विकास कम है, पिछड़ापन है यहाँ। अब जैसे उन्होंने कहा सब लोगों ने ध्यान दिया कि सच में ध्यान दिया जाए और गौर किया गया तो सच में पूर्वी बंगाल की तरफ वाकई में पश्चिमी बंगाल की तुलना में पूर्वी बंगाल की तरफ विकास का जो स्तर था वो काफी कम था और जनसंख्या अधिकांश मुस्लिम जनसंख्या। और तब ये विचार आया कि जो मुस्लिम जनसंख्या थी तब उसने कहा कि हमारे साथ तो जाति हो गई, मुस्लिम जनसंख्या के बारे में हमें विचार करना चाहिए और अखिल भारतीय स्तर पर जितने मुस्लिम हैं, उन सबको मुस्लिम जनसंख्या के विकास के लिए एक मंच बनाना चाहिए। और इसीलिए अगले ही वर्ष 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हो गया। तो आप समझो कि ब्रिटिशर्स का जो ऑब्जेक्टिव था, जो कारण था, उद्देश्य था, वो क्या था? भारतीयों के अंदर जो राष्ट्रवाद जो आ रहा था, उसको ब्रेक करना। जो मिलकर जो काम कर रहे थे वो, उसको ब्रेक करना। और भारतीय तो कह रहे थे कि हम भारतीय हैं, राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। और उन्होंने एक क्षेत्रीय मुद्दा छेड़ दिया बंगाल में। ठीक है? अब रीजन जिम्मेदार इसके लिए कौन था? कि पूर्वी बंगाल में अगर अगर विकास का स्तर कम था तो इसके लिए जिम्मेदार कौन था? जिम्मेदार खुद ब्रिटिशर्स थे, क्योंकि अठारह की क्रांति में, क्रांति के जितने भी केंद्र थे, जितने नेता थे, उनमें अधिकांश नेता मुस्लिम नेता थे। तो ब्रिटिशर्स को और ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये लगा कि ये जो क्रांति थी, इस क्रांति को मुस्लिम जनसंख्या के द्वारा उकसाया गया है तो उन्होंने हमेशा से मुस्लिमों को दबाकर रखा। शिक्षा का प्रसार कम हुआ। जब शिक्षा नहीं होगी, है ना, जब शिक्षा का स्तर कम होगा तो शासन में उनके लिए नौकरी होगी कि नहीं होगी, बताइए? नहीं होगी, कम होगी। जब शिक्षा का स्तर कम होगा तो नौकरी का स्तर कम होगा। जब नौकरियाँ कम होगी तो कृषि पर ही आधारित रहेंगे, तो अपने आप आर्थिक रूप से पिछड़ जाएँगे, शैक्षणिक रूप से पिछड़े, आर्थिक रूप से पिछड़े, और जब शिक्षा और आर्थिक स्थिति दोनों कमजोर होगी तो सामाजिक स्थिति भी कमजोर होगी। शिक्षा और इकोनॉमी, एजुकेशन और इकोनॉमी जहां वीक होती है वहां पर सोशल जो कस्टम्स होते हैं, जो परंपराएं, जो ट्रेडिशन होती हैं, वो जकड़ लेते हैं इंसान को। वही वही फर्क देखा गया पूर्वी और पश्चिमी बंगाल में। अब जिम्मेदार तो खुद ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उनकी पॉलिसीज थी सप्रेशन वाली मुस्लिम्स के लिए, लेकिन उन्होंने ये थोड़ी कहा कि हमने ऐसा किया। उन्होंने क्या कहा कि देखिए यहां तो पिछड़ापन है और यहां पे काफी प्रोग्रेस हो चुकी है, तो क्या आप नहीं चाहते कि विभाजन हो ताकि आप लोगों के लिए अलग से प्रशासनिक बंदोबस्त किए जाएं? तो उन तो पूर्वी बंगाल के कुछ लोगों ने इसका समर्थन किया विभाजन का। ठीक है, इसीलिए 1905 में जब विभाजन हुआ तो इस विभाजन के विरोध में भारत के जो राष्ट्रवादी जो नेता थे उन्होंने आवाज उठाना शुरू किया और तब विभाजन विरोधी आंदोलन की शुरुआत हुई भारत में 1905 के बाद। तो विभाजन विरोधी जो आंदोलन था इसको दो भागों में बांटा गया। लिखो लिखो। पहला स्वदेशी आंदोलन और दूसरा बहिष्कार, स्वदेशी एंड बायकॉट मूवमेंट। ठीक है, अब देखो, बहिष्कार आंदोलन का मतलब ये था कि विभाजन के विरोध में, विभाजन कहाँ का? बंगाल का विभाजन हुआ और इस विभाजन के विरोध में राष्ट्रवादी नेताओं ने बहिष्कार आंदोलन की शुरुआत की। उन्होंने कहा कि जितना भी विदेशी या ब्रिटिश जो वस्तुएं हैं, जो सेवाएं हैं, उनका हम बहिष्कार करेंगे। तो बहिष्कार किस किस चीज का हुआ यहाँ पर? वस्तु और सेवा, गुड्स एंड सर्विसेज का बायकॉट किया गया। अब उन्होंने कहा कि जितनी भी विदेशी वस्तुएं हैं, स्पेशली ब्रिटिशर्स, उन वस्तुओं का बहिष्कार किया जाएगा। आप सोच के देखिए, आज भी सभी अपने देश से प्रेम करते हैं ना, और जब चाइना की बात होती है तो सब कितने बड़े-बड़े भाषण देते हैं, लेकिन घर में कितने सारे चाइनीज प्रोडक्ट होंगे। अगर उनसे ये कहा जाए कि चलिए अपनी देशभक्ति को जाहिर करते हैं और जितना भी विदेशी सामान है उसे लाइए बाहर, हम भी होली मनाएंगे, will you be agree? नहीं, पैसा दिया है इसका, पहले इस्तेमाल करूं। आप सोच के देखिए उस समय में वो देशभक्ति राष्ट्रवाद की भावना किस स्तर की रही होगी कि उस समय में, उस समय की आर्थिक स्थिति के बावजूद उन लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना कैसी रही होगी कि उन्होंने विदेशी वस्तुएं बाहर निकाली, ठीक है, और बाहर लाके होली से जला दी, वहां पे जला दिया वस्तुओं को। हाँ,
तो महंगी चीजें थी नहीं उस टाइम ज्यादा है।
अच्छा, आज फोन है तो महंगा है, उस समय, उस समय की अर्थव्यवस्था के हिसाब से, उस अर्थव्यवस्था के हिसाब से जहां अपने उत्पादन का 50% से ज्यादा हिस्सा वो राजस्व में दे रहा है, वाकई में अपना खर्चा मैनेज कर रहा है, तो उसके लिए उस रुपए की कीमत क्या होगी आप समझ सकते हो।
आज महंगी चीजें
और उस समय में लोगों ने उस आंदोलन में अपना योगदान दिया। और, और सोच के देखे कि जो विदेशी वस्तुएं थी उनमें अधिकांश क्या वस्तु थी? कपड़े।
क्योंकि कपड़े कहाँ से आते थे? ब्रिटेन से। भारत के अंदर उत्पादन कम होता था, बहुत कम, क्योंकि भारत का हस्तशिल्प उद्योग पूरा नष्ट हो चुका था। क्यों? क्योंकि आ? कर दिया गया तभी हो गया ना। क्यों हुआ? रीजन बताइए।
जो इंडियन कपड़े बनाते थे बहुत ही पतले कपड़े बनाते थे।
तो उसमें ठंड लगती थी।
नहीं।
अच्छा तो तो इंडिया के लोगों ने बोला कि यहाँ का सारा कच्चा माल ले जाओ, वहां पे बना के लाओ। इसीलिए कहा जाता है कि चीजों को, फैक्ट्स को सिर्फ रटो मत, सिर्फ रटिए मत। भारत की कृषि, भारत की जो जो एग्रीकल्चर पैटर्न था, इंडिया की जो कृषि थी, उस कृषि से जिन भी फसलों का उत्पादन होता था उन्हीं से संबंधित ही हमारे यहाँ उद्योग होते थे। कृषि उपज और उनसे सहायक उद्योग होते थे। जो हस्तशिल्प उद्योग होता था भारत का, उसका कच्चा माल कहाँ से आता था? भारत के कृषि से आता था। जब ब्रिटिशर्स यहाँ पर आए तो उन्होंने सबसे पहले क्या बदला? उन्होंने इंडिया का एग्रीकल्चर पैटर्न बदला, कृषि की पुरानी व्यवस्था को बदल दिया। जो पारंपरिक कृषि थी भारत की वो बदल दी, और उन्होंने कहा कि अच्छा कहा क्या करोगे इतना गेहूं, चावल, कपास वगैरह ये सब उगा के, और भी चीजें लेकर आइए, नील उगाएंगे यहाँ पर, बागान लगाएंगे यहाँ पर। तो क्या किया गया? भारत की जो पारंपरिक कृषि थी उसको बदला गया, और जब उसको बदला तो ब्रिटिशर्स ने अपनी मर्जी से फसलें उगाई। काम करने वाला किसान था, भूमि किसान की थी, लेकिन उपज किसकी पसंद से उग रही थी? ब्रिटिशर्स की पसंद से। क्यों? और उन्होंने वही चीजें क्यों उगवाई जिसकी डिमांड कच्चे माल के तौर पर ब्रिटेन में थी। तो ब्रिटेन में जो मशीनीकरण हुआ था, उन मशीनों से उत्पादन करने के लिए जो कच्चा माल चाहिए था वो उन्होंने भारत में प्रोड्यूस कराया। समझ आ रहा है? तो भारत में जो कृषि हुई ब्रिटिशर्स के बाद, वो किसके अनुरूप हुई? वो ब्रिटेन के उद्योगों के अनुरूप हुई। वो किसकी जरूरतें पूरी कर रही थी वो कृषि? ब्रिटेन के उद्योगों का कच्चा माल भारत से जाता था। अब एक बात बताइए, भारत के कृषि क्षेत्र से जब कच्चा माल ब्रिटेन पहुंच गया तो जो उद्योग धंधे पहले भारत की कृषि परंपरा पर आधारित थे, उन उद्योगों के लिए जब कच्चा माल ही नहीं होगा तो वस्तु कैसे बनेगी?
बनेगी? कच्चा माल तो चाहिए ना, रॉ मटेरियल तो चाहिए मैन्युफैक्चरिंग के लिए। जब रॉ मटेरियल ही नहीं बचा तो उद्योग धंधे खत्म। जब उद्योग धंधे नष्ट हुए तो जो लोग उन उद्योगों में काम करते थे वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी। बेरोजगारी जब आई तो उन लोगों के पास ऑप्शन क्या बचा, विकल्प क्या बचा? कृषि। तो वो सारी की सारी भीड़ वहां कहां चली गई? कृषि क्षेत्र में। अब ब्रिटिशर्स को तो और फायदा कि सस्ते मजदूर मिल रहे हैं, कृषि के ऊपर बर्डन आ गया ना। तो इंडिया में एग्रीकल्चर पैटर्न चेंज हुआ। एग्रीकल्चर पैटर्न चेंज होने की वजह से हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री जो इंडिया की थी, जो हस्तशिल्प उद्योग था भारत का, वो नष्ट हुआ। अगर मशीनीकरण, अगर मॉडर्नाइजेशन का इफेक्ट इंडिया में लाना होता तो यहाँ से कच्चा माल ले जाने की क्या जरूरत थी, यहाँ पे इंडस्ट्री लगा देते। वो नहीं हुआ ना। इंडस्ट्री ब्रिटेन में थी, कच्चा माल यहाँ से जाता था। अब जब इंडिया में कच्चा माल ही नहीं बचेगा तो यहाँ के उद्योग धंधे तो नष्ट ही होंगे ना। तो ये प्रभाव था, ये थी भारत की अर्थव्यवस्था। तो उस समय के बारे में आप सोच के देखिए कि अधिकांश जनसंख्या जो सिर्फ और सिर्फ कृषि पर निर्भर हो और उसे अपने उत्पादन का मोर देन फिफ्टी परसेंट जब उसे राजस्व में देना पड़ जाए, जो बचा हुआ है उसमें अपना परिवार देखना पड़े, तो वहां उस समय में खरीदी हुई उसके लिए एक एक चीज कितनी कीमती रही होगी। और विदेशी सामान, कपड़े, उनको जला देना। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर दिया जाए, उन्होंने कहा विदेशी सेवाओं का भी बहिष्कार करिए, जितने सरकारी दफ्तर हैं छोड़ दीजिए नौकरी वोकरी, सपोर्ट ही नहीं करना है गवर्नमेंट को। तो उन्होंने कहा कि बहिष्कार तो कर दिया जाए, लेकिन ऐसा थोड़ी उन चीजों की आवश्यकता खत्म हो जाएगी। अगर सरकारी स्कूलों का बहिष्कार कर दिया जाएगा तो बच्चों का एजुकेशन कहाँ से दी जाएगी? तो कुछ ऑल्टरनेट होना चाहिए ना। तो उन राष्ट्रवादी नेताओं ने क्या कहा कि हम अगर इन चीजों का बहिष्कार करेंगे तो इन चीजों का हम निर्माण करेंगे। किनका? वस्तुओं का और सेवाओं। और इसीलिए विभाजन विरोधी आंदोलन, विभाजन विरोधी जो दौर था, जो समय था, उस समय में राष्ट्रीय शिक्षा की शुरुआत हुई। उसी समय से भारत में दोबारा से उद्योग धंधे लगाने की शुरुआत हुई।
ठीक है, राष्ट्रीय स्तर की सेवाओं की शुरुआत हुई। मतलब हमें अपनी शिक्षा के लिए हमें सरकार पर निर्भर नहीं रखना रहना, हम खुद अपने लिए ऐसे संस्थानों की शुरुआत करेंगे। स्कूल्स कॉलेजेस बनाए गए, ठीक है। और ये पूरे तरीके, इसीलिए मैंने कहा कि कोई भी आपको जब कोई चीज पढ़नी है तो सिर्फ इतना ना पढ़े कि हाँ 1905 था, बंगाल का विभाजन हुआ था, सिर्फ इतनी सी बात नहीं है, आपको उसे एनालाइज करके पढ़ना, ठीक है। अभी डिटेल में इन टॉपिक्स पे नहीं जाएंगे, सिर्फ ये रेफरेंस के तौर पे यूज किया गया कैसे कैसे फेजेस में हमें इसको पढ़ना है। तो 1905 की ये जो घटना थी, इसने राष्ट्रीय स्तर के जो नेता थे उनको ये सोचने पे मजबूर कर दिया कि हम अभी तक जिस तरीके से संवैधानिक सुधार कर रहे हैं, क्या वो तरीके सही हैं हमारे? तो कुछ लोग क्या हो, कैसे हुए, एक्सट्रीमिस्ट हुए, गर्मपंथी दल के नेता बने। मतलब उन्होंने क्या कहा कि सरकार के ये तरीके बिल्कुल गलत हैं और हम इसको प्रमोट नहीं करते। और उन्होंने कहा कि अब हम ये जो विभाजन विरोधी आंदोलन है, हम इसको पूरे भारत के स्तर पर प्रमोट करेंगे, पूरे भारत में इसका समर्थन करेंगे, बहिष्कार आंदोलन का। और इसी सवाल के ऊपर कि ये जो विभाजन विरोधी आंदोलन है इसे बंगाल तक सीमित रखना चाहिए या इसे अखिल भारतीय स्तर पर चलाना चाहिए, इसी बात के ऊपर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेताओं के बीच में मतभेद हुए। और इस मतभेद का परिणाम निकला कि 1907 में जब कांग्रेस का अधिवेशन हुआ सूरत में, तो कांग्रेस का विभाजन हुआ। समझ आ रहा है? ठीक है। तो 1905 के बाद से कांग्रेस में एक नई विचारधारा का जन्म हुआ जिसे हम गर्मपंथी विचारधारा कहते हैं, ठीक है। और 1915 के बाद से फिर गांधी जी का भारत में आगमन हो गया और ये समझ लीजिए उसके बाद उन्हीं के नेतृत्व में राष्ट्रवादी आंदोलन चला। तो इसीलिए 1915 के बाद को हम क्या कहते हैं, गांधी युग कहते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस भारत की स्वतंत्रता और उसके बाद स्वतंत्रता के बाद का भारत, ठीक। स्वतंत्रता के बाद का जो भारत है उसके जो टॉपिक्स हैं, कुछ टॉपिक आप history में कवर करेंगे, मेजॉरिटी पोर्शन उसका पॉलिटी में कवर होता है, ठीक है। तो कुछ पोर्शन history में कवर होगा और कुछ पोर्शन उसका पॉलिटी में कवर होगा। अब आप मुझे बताइए, क्या ब्रीफली आप अपने modern indian history या आधुनिक भारत के इतिहास को आप बता सकते हो कि आधुनिक भारत के इतिहास में क्या हुआ? हाँ, कुछ सीक्वेंस कुछ बना, कुछ दिमाग में इमेज बनी है आधुनिक भारत के लिए? हाँ बना, पक्की बात है? कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। हम्म ठीक है, तो फिर आज का session हम यहीं पे रोकते हैं। कल फिर से क्लास में शुरुआत करेंगे। कल का जो हमारा टॉपिक होगा, we will start from arrival of European companies. यहाँ से हम टॉपिक की शुरुआत करेंगे, हमारा पहला टॉपिक होगा। ठीक है, और कॉपियाँ दिखाइए अपनी। कुछ बच्चों ने कॉपी के लास्ट पेज से लिखना शुरू किया है, है ना? अच्छा, लास्ट पेज नहीं है क्या ये? मुझे ऐसा लगा था। किस किस ने किया है लास्ट पेज से शुरू? ईमानदारी से बताइए, आपने किया ना? हाँ, हम धारा के विपरीत चलेंगे। <laughs> नहीं, modern indian history, आधुनिक भारत के इतिहास की कॉपी आप अलग सही अच्छे से बनाएँ कॉपी, और कोशिश करिए कि जितनी चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं उनके मेन मेन पॉइंट्स आप लिख कर चलें, लिखते हुए चलें। ठीक है, और जो भी मैं बोर्ड पे समझाऊँगी एक शब्द भी कम नहीं होना चाहिए आपकी कॉपी में, है ना? और एक छोटी सी डायरी लेके आइएगा, वो इतनी सी आती है ना पॉकेट में रख के चल लेते हैं आप डायरी, छोटी सी डायरी लेके आइएगा, उस पर डेट मेंशन करिए डेली, और जो होमवर्क होगा वो आप उसमें मेंशन करेंगे। जितने भी सब्जेक्ट्स की आपके दिन में क्लास होती है, ठीक है, मेरे सब्जेक्ट की खासकर आपको जो भी होमवर्क दिया जाएगा वो डेट वाइज आप उसमें लिखेंगे। नेक्स्ट डे आपको होमवर्क कंप्लीट करके लाना है, ये तो बताना नहीं पड़ेगा, ठीक है। और ईमानदारी से उस पर मार्क करना है, अगर कंप्लीट कर लिया है तो उसको मार्क करना है कि मैंने ये होमवर्क कर लिया। मैं आपको साफ-साफ एक बात बता देती हूँ, जो क्लास में हम डिस्कस करेंगे उसे ध्यान से सुनेंगे आप, जो आपको होमवर्क दिया जाएगा उसे ध्यान से कंप्लीट करेंगे। क्लास में जैसे जैसे टॉपिक चलेंगे क्लास में नोट्स डिक्टेट करूँगी मैं, वो आपको लिखना है। और हमारी पूरी कोशिश यही रहेगी कि आपका पेपर वहाँ से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ईमानदारी से पढ़ना है, बिल्कुल लापरवाही नहीं, और आलस तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। क्लास में 400 बच्चे भी बैठे रहें और अगर कोई आलसी इंसान उसमें मुझे दिख जाता है तो मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं। तो खाना चाहे आप थोड़ा सा कम खा लें क्लास से पहले, ठीक है, क्लास के बाद थोड़ा सा और खा लें ताकि क्लास में आपको दिक्कत परेशानी ना हो, बैठने में दिमाग आपका सही चले। ठीक है, और ऐसे भी नहीं करना, बिल्कुल अनुशासन क्लास का। यूपीएससी एस्पिरेंट है आप। <laughs> जब तक मैं क्लास में हूं तब तक क्लास चल रही है। ठीक है sir, thank you so much. System थोड़ा दूर रखा है तो जो बच्चे ऑनलाइन कनेक्टेड थे उनके कमेंट्स में ध्यान नहीं दे पाई, बट ठीक है, आप लोगों को कुछ नहीं समझ में आया तो फिर आप पूछते रहिए। Thank you so much, thank you.